हेलो फ्रेंड्स, मैं mukesh kumar notebook study में आप सभी का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, गुरुजी द्वारा जो हम लोग को डेली का 11 टॉपिक दिए जाता है, तो उसमें अब हम लोग 9 टॉपिक को कर रहे हैं। 2 टॉपिक को ऑलरेडी हम लोग फिनिश कर चुके हैं, उसमें आपका पर्यावरण और साइंस एंड टेक्नोलॉजी। तो अब हमारे बचे हुए 9 टॉपिक्स जो हैं उसको हम लोग डेली, और इसको मैं आपको 1 से 1.5 घंटे के अंदर में इसको पूरे डिटेल्स के साथ समझाता हूँ। तो अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, आपका बेल बटन में जाके वहाँ पर क्लिक कीजिए ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। इसके साथ साथ हमारी पूरी कोशिश रहेगी कि ये Ncert saar sangrah के बुक को हम लोग जो टॉपिक वाइज पढ़ रहे हैं 45 दिन के अंदर मैं इसको जल्द से जल्द आपका कंप्लीट करा दूँ। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। तो आज का जो फर्स्ट टॉपिक है हम लोग का पॉलिटिक का भारतीय राज्य व्यवस्था में, वह है मूल कर्तव्य, फंडामेंटल ड्यूटीज जो होता है क्या होता है, इसको हम लोग समझते हैं। तो हम नागरिकों का भी अपने देश के प्रति क्या मौलिक कर्तव्य है, क्या मौलिक आपका फंडामेंटल ड्यूटीज़ है, इसका वो जो वर्णन है संविधान यानी कॉन्स्टिट्यूशन में भाग 4 का क पार्ट 4A में अनुच्छेद 51 का क यानी 51 का ए आपका आर्टिकल के तहत बताया गया है। तो और इसको जो है मौलिक कर्तव्य जो है यह शुरू में नहीं थी, शुरू से संविधान में नहीं है, इसको बालीस बयालीसवें संविधान संशोधन 42 जो अमेंडमेंट जो हुआ था इसके तहत 1976 में इसे सरदार जो स्वर्ण सिंह थे उनकी रिपोर्ट के अनुशंसा पर ही इसको जोड़ा गया है। तो ये आप लोगों के लिए इम्पोर्टेंट हो जाता है कि जो मौलिक कर्तव्य फंडामेंटल ड्यूटीज़ है इनको आपका स्वर्ण सिंह रिपोर्ट के अनुशंसा पर बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा जोड़ा गया है। It means it has been incorporated by 42 amendment act 1976 in under Sardar Swaran Singh report. मैं कोशिश करूंगा कि बाई लैंग्वेज जो है आपको हिंदी और इंग्लिश वाले दोनों को समझ में आ जाए। इसके साथ साथ या जो हमारा फंडामेंटल ड्यूटीज़ है इसे हम लोग पूर्वी सोवियत संघ से लिए हैं। जिस प्रकार मौलिक अधिकार हमारा आपका जो फंडामेंटल राइट है उसको हम लोग यूएसए से लिए हैं, राज्य के नीति निर्देशक तत्व को आयरलैंड से लिए हैं, उसी प्रकार मूल कर्तव्य जो है इसको हम लोग पूर्वी सोवियत संघ से लिए हैं। तो आइए अब हम लोग एक एक करके जो बुक के टॉपिक हैं, बुक के पॉइंट हैं, उनको डिस्कस करेंगे। तो चलिए फ्रेंड, तो फर्स्ट टॉपिक है आपका, जो फर्स्ट पॉइंट है फ्रेंड सॉरी, कि किस देश के संवैधानिक प्रावधानों से प्रभावित होकर भारतीय संविधान में मूल कर्तव्य को सम्मिलित किया गया है। तो यह जो किया गया है आपका पूर्वी सोवियत संघ यूएसएसआर के से द्वारा किया गया है। नेक्स्ट है भारतीय संविधान के किस भाग में मौलिक कर्तव्य का उल्लेख है? तो भाग 4 का ए या भाग 4 का क में है।
स्वर्ण सिंह समिति ने संविधान में आठ मूल कर्तव्य को जोड़ने का सुझाव दिया था, लेकिन बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1976 द्वारा इसे 10 मूल कर्तव्यों को जोड़ा गया है। तो ये आप ध्यान रखिएगा कि बयालीसवें संविधान संशोधन में 10 मूल कर्तव्यों को जोड़ा गया है। वर्तमान में अगर हम लोग बात करें तो मूल कर्तव्य यानी हमारा जो फंडामेंटल ड्यूटीज है इसकी संख्या जो है 11 है, ये आप याद रखिएगा। भारतीय संविधान में मूल कर्तव्य किस समिति के अनुशंसा पर शामिल किया गया था? तो यह सरदार स्वर्ण सिंह समिति के अनुशंसा पर आ, किया गया था, इनकॉर्पोरेटेड बाय सरदार सिंह स्वर्ण समिति रिपोर्ट। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान में ग्यारहवें मूल कर्तव्य, जैसे मैंने बताया कि वर्तमान में ग्यारह मूल कर्तव्य है, को किस संविधान संशोधन द्वारा जोड़ा गया? तो छियासीवें एट्टी सिक्स संविधान संशोधन अधिनियम 2002 के तहत जोड़ा गया। मूल कर्तव्य को मुख्यतः किन दो वर्गों में रखा जाता है? तो एक होता है हमारा नैतिक कर्तव्य तथा एक नागरिक कर्तव्य होता है, तो इसके तहत इनको रखा गया। नेक्स्ट आते हैं, मूल कर्तव्य के अंतर्गत स्वतंत्रता संग्राम के उच्च आदर्शों का सम्मान कौन सा कर्तव्य माना जाता है? स्वतंत्रता संग्राम के जो उच्च आदर्श होते हैं आपका, तो ये जो होते हैं अपना मोरल ड्यूटी हम लोग के जो होते हैं नैतिक कर्तव्य होते हैं वे आते हैं। नेक्स्ट है, प्राकृतिक पर्यावरण एवं वन्य जीव संरक्षण भारतीय नागरिकों के मूल आपके कर्तव्य में से एक हैं। प्राकृतिक पर्यावरण एवं वन संरक्षण भारतीय नागरिकों के जो आपके मूल कर्तव्य हैं, जो हमारा फंडामेंटल ड्यूटीज़ ग्यारह हैं। अभी हम लोग एक एक करके ग्यारह को डिस्कस करेंगे, पहले पॉइंट देख लेते हैं। तो यह भी हम लोग का मूल कर्तव्य है। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय महत्व के स्थानों और स्मारकों की रक्षा करना मौलिक कर्तव्य नहीं है, फंडामेंटल ड्यूटीज नहीं है, बल्कि राज्य के नीति निर्देशक तत्व डायरेक्टिव प्रिंसिपल ऑफ स्टेट हैं। ये आपको ध्यान में रखना होगा। हम लोग डायरेक्टिव प्रिंसिपल ऑफ स्टेट देखें, जिसमें आपका जो अनुच्छेद आर्टिकल 49 में ये जो बताया गया है, आर्टिकल 49 में आपका डायरेक्टिव प्रिंसिपल ऑफ स्टेट में बताया गया है आपके राष्ट्रीय महत्व के जो स्मारक हैं उनका उनको संरक्षण करना है, उनकी देखरेख करना है। तो ये 49 में ये मौलिक कर्तव्य में फंडामेंटल ड्यूटीज़ में नहीं है। नेक्स्ट आते हैं कि महिलाओं के सम्मान के लिए कुप्रथाओं को त्याग करना तो प्रत्येक भारतीय नागरिक का कर्तव्य है, या किस अनुच्छेद में वर्णित है, किस आर्टिकल में है, तो ये जो है आपका 51 का क में के पाँच में है।
मूल कर्तव्य किन पर लागू होते हैं? तो केवल नागरिकों पर लागू होते हैं। हमारा भी कुछ हम लोग के ड्यूटीज़ होते हैं तो वे एक सिविलियन पे, नागरिकों पर लागू होते हैं। अब हम लोग इस बॉक्स में काफ़ी अच्छा इस बुक बुक में दिया गया है एक बॉक्स के अंदर, तो इस क्या-क्या फंडामेंटल ड्यूटीज़ है, तो इसको मैं हिंदी और इंग्लिश दोनों के साथ इसको मैं डिस्क्राइब करूंगा। तो चलिए आइए। तो फर्स्ट जो हम लोग का ग्यारह मौलिक कर्तव्य में फंडामेंटल फर्स्ट है कि संविधान का पालन करें, उसके आदर्श संस्थाओं, राष्ट्रध्वज और राष्ट्रगान का आदर करें। जिस प्रकार हम लोग राष्ट्रगान का आदर करते हैं, हमारे झंडे का, हम भारतीय जो तिरंगा झंडा है, उनके राष्ट्रध्वज जो है, उनके संस्था जो इंस्टीट्यूट होते हैं गवर्नमेंट, तो उनका आदर करना ही यह पहला मौलिक कर्तव्य है। It means by the constitution and respect its ideal and institution, the national flag and the national anthem, ये सबको टू हम लोगों को uh, आदर करना है। नेक्स्ट है सेकेंड नंबर, स्वतंत्रता के लिए हमारे राष्ट्रीय आंदोलन को प्रेरित करने वाले उच्च आदर्शों का को हृदय में सजोए रखें और उनका पालन करते, मतलब देश के प्रति अपनी भक्ति दिखाएं, संजोए रखें। It means to follow the noble ideas which inspire, जो हम लोग को इंस्पायर करते हैं, कौन सा, हमारे आपके national struggle for freedom. Next है भारत की संप्रभुता, एकता और अखंडता की रक्षा करें और उसे अक्षुण्ण रखें। इसका मतलब है जो संप्रभुता, मतलब मैंने बताया था कि भारत एक संप्रभुत्व देश है, इसका मतलब कि इस पे किसी और देश का आपका शासन नहीं चलता है। भारत जितने भी निर्णय लिया जाता है वह खुद के द्वारा लिया जाता है। तो थर्ड है हमारा to uphold and protect the sovereignty, unity and integrity, यानी एकता हो गया, यूनिटी, अखंडता, इंटीग्रिटी और सोवरेनिटी, संप्रभुता, ये हमको करना है। नेक्स्ट आते हैं फोर में कि देश की रक्षा करें, आह्वान किए जाने पर राष्ट्र की सेवा करें। अगर देश की रक्षा करना है और अगर कभी ज़रूरत पड़े, जब बुलाया जाए हमें कि चलो सेना में शामिल हो जाओ, तो कुछ भी हो, तो उस समय हम लोग राष्ट्र की रक्षा करेंगे। तो ये आपका मौलिक कर्तव्य आते हैं, चार फोर्थ फोर्थ नंबर मौलिक कर्तव्य में ये आते हैं। तो ये आपको ध्यान रखिएगा, to define the country. Next आ जाते हैं पाँच नंबर, जो पांचवा मौलिक कर्तव्य है कि भारत के सभी लोगों में समरसता और समान भातृत्व की भावना का निर्माण करना है, बंधुत्व जो होता है, भाईचारा का निर्माण करना है ये, और जो धर्म, भाषा, प्रदेश या वर्ग आधारित सभी भेदभाव से परे हो, ऐसी प्रथाओं का त्याग करे जो स्त्रियों के सम्मान के विरुद्ध हो। इसका कहना ये है कि स्त्रियों के जो सम्मान में जो बहुत सी कुप्रथाएं होती है उनको त्याग कर देना है और भाईचारा के भावना करना है, ये भी हमारा मौलिक कर्तव्य है। मतलब to promote harmony and spirit spirit of common brotherhood यानी भाईचारा among all the people of India, सभी भारतीयों के बीच में। नेक्स्ट आ जाते हैं छः नंबर, हमारी सांसिक संस्कृति यानी कंपोजिट कल्चर की गौरवशाली परंपरा का महत्व समझे और उसको, उसका परीक्षण करें। नेक्स्ट आते हैं सात नंबर में प्राकृतिक पर्यावरण, जिसके अंतर्गत आते हैं प्राकृतिक पर्यावरण, जिसके अंतर्गत वन आ जाते हैं, झील आ जाते हैं, नदी आ जाते हैं, इसके साथ साथ आपके रेगिस्तान आ जाते हैं, वन जीव आ जाते हैं, तो उनका भी रक्षा करना है, उनका संवर्धन करना है तथा प्राणी मात्र के प्रति भी जो एनिमल्स होते हैं उनको हर्ट नहीं करना, उनके प्रति भी दया भाव रखना है, ये भी हमारा मौलिक कर्तव्य है। याद रखिएगा, to protect and improve the natural environment like lake, forest, these are the example of आप नेचुरल एनवायरनमेंट। नेक्स्ट है आठ नंबर, वैज्ञानिक दृष्टिकोण, मानवतावाद, ज्ञानार्जन तथा सुधार की भावनाओं का विकास करना है। तो इन सभी का जो है आपका वैज्ञानिक जो साइंटिस्ट लोग कर रहे हैं उनमें कुछ सुधार है, तो इसका भी विकास करना है आठ नंबर का। इसका मतलब हो गया कि to develop scientific temper and spirit of inquiry. Now number जो आता है, नौवां जो हम लोगों का मौलिक कर्तव्य है कि सार्वजनिक संपत्ति को सुरक्षित करना और हिंसा से दूर रहना है, तो सेफगार्ड पब्लिक प्रॉपर्टी को करना है। नेक्स्ट है दस है, व्यक्तिगत और सामूहिक गतिविधियों के सभी क्षेत्रों में उत्कर्ष की ओर बढ़ने का सतत प्रयास करना है, जिससे राष्ट्र निरंतर बढ़ते हुए प्रबल एवं उपलब्धि की नई ऊंचाई को प्राप्त करें। मतलब कि ये हो गया, आप अपने पर्सनल या ग्रुप को लेके आपको अपना आ, मतलब प्रगतिशील पथ पे चलना है, जिससे राष्ट्र का भी निर्माण हो, राष्ट्र भी निरंतर आगे बढ़ते चले, आपका कंट्री भी आपका इंक्रीज करते रहे। तो यही है आपका मौलिक कर्तव्य नंबर दस है। और ग्यारह जो है, जिसे ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य जिसे जोड़ा गया आपका छियासीवां संविधान संशोधन 2002 के द्वारा कि छः वर्ष की आयु से लेकर चौदह वर्ष की आयु के बच्चों के माता-पिता और संरक्षक, संरक्षक मीन्स वे हुए जो आपके माता-पिता और जो उनको पालन पोषण करते हैं उनको भी संरक्षण करते हैं, तो उन्हें शिक्षा के अवसर प्रदान करें। तो ये मौलिक कर्तव्य है आपका छियासीवां संविधान संशोधन। It means to provide opportunity for education to his child और ward as the case may be between to age of six to आपके फोर्टीन, फोर्टीन ईयर्स।
अब नीचे के देखते हैं हम लोग महिलाओं के सम्मान के लिए। चलिए, किसी व्यक्ति को राष्ट्रगान के लिए, किसी व्यक्ति को राष्ट्रगान के लिए बाधित किया जा सकता है आपका नेशनल एंथम के लिए। सर्वोच्च न्यायालय ने किस मामले में ऐसा कहा है? तो विजय एमेन्युअल बनाम केरल राज्य का 1986 के मामले में। तो नेक्स्ट आ जाते हैं कि सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश पी एन भगवती उन्नीस सौ पिचासी छियासी को जनहित याचिका का जनक कहा जाता है, फादर ऑफ पीआईएल कहते हैं। किसको कहते हैं? तो पी एन भगवती जो मुख्य न्यायाधीश थे उनको कहते हैं। और पीआईएल यहाँ वर्ड आया है, पीआईएल का फुल फॉर्म होता है पीआईएल मतलब पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन, ये आप ध्यान में रखिएगा। चलिए अब हम लोग ज्योग्राफी की ओर आते हैं। नेक्स्ट हम लोग ज्योग्राफी में आते हैं। ज्योग्राफी में हम लोग का जो आपका राष्ट्रीय उद्यान जो चल रहा है भारत में, कितने राष्ट्रीय राष्ट्रीय उद्यान है, नेशनल पार्क हैं, आपके सेंचुरी हैं, उसी से रिलेटेड इसका यह अगला विस्तार है। तो आइए समझते हैं अब हम लोग बुक के एक एक पॉइंट को। तो फर्स्ट है आपका कि सिमलीपाल वन जीव अभ्यारण्य उड़ीसा राज्य के किस जिले में स्थित है? तो यह जो है आपका मयूरभंज जो जिला है झारखंड से जिसकी सीमा बनती है, तो वहाँ है आपका। नेक्स्ट है भरतपुर पक्षी विहार राजस्थान में है, भारत में साइबेरियन सारस के लिए प्रसिद्ध है। इसे केवलादेव घन घना पक्षी विहार के नाम से भी जाना जाता है, ये आप जान लीजिएगा, केवलादेव घना पक्षी विहार आपके भरतपुर में है। नेक्स्ट आते हैं, संयुक्त राष्ट्र महासभा ने यूएनओ ने किसको जैव विविधता दशक घोषित किया है? मीन्स किस वर्ष को किया था? तो संयुक्त राष्ट्र में जैव विविधता बायोडाइवर्सिटी को किस दशक को, दशक मीन्स 10 साल का जो होता है, तो 2011 से 2020 के जो 10 साल हैं उसको जैव विविधता बायोडाइवर्सिटी यूएनओ द्वारा किया गया है। नेक्स्ट आते हैं बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान, बांधवगढ़ नेशनल पार्क जो मध्य प्रदेश में है, कब इसकी स्थापना हुई? तो 1968 ईस्वी में, 1968। नेक्स्ट आते हैं एकमात्र अभ्यारण्य, एकमात्र सेंचुरी जहां कश्मीरी स्टैग पाए जाते हैं, तो ये हो गया दाचीग्राम, आपका दाचीगाम जो राष्ट्रीय उद्यान है, नेशनल पार्क है जम्मू कश्मीर, वहाँ कस्तूरी जो हाँ जहाँ कश्मीरी स्टैग, कस्तूरी भी बोलते हैं कहीं कहीं, कश्मीरी स्टैग पाए जाते हैं। नेक्स्ट ऊपर की देखते हैं हम लोग, जंगली गधा वाइल्ड एस कहाँ पाए जाते हैं? तो कच्छ के रन में पाए जाते हैं, गुजरात में। शेर की पूंछ वाला मकाऊ, लायन टेल्ड मकाऊ कहाँ पाए जाते हैं? तो ये आपके साइलेंट वैली जो केरल में है आपका, तो यहाँ वहाँ पाए जाते हैं शेर की पूंछ वाला मकाऊ। नेक्स्ट है मृदुमलाई पशु विहार किन दो राज्यों की सीमा पर स्थित है? तो कर्नाटक और केरल के आपके बॉर्डर पे हैं। नेक्स्ट है, केरल स्थित पेरियार राष्ट्रीय उद्यान हाथी अभ्यारण्य और बाघ अभ्यारण्य के लिए जाना जाता है। तो ये वी वी आई क्वेश्चन है। पेरियार नेशनल पार्क एंड हाथी अभ्यारण्य आपका एलिफेंट जो रिजर्व है ये आपके पेरियार केरल में स्थित हैं। नेक्स्ट आ जाते हैं, मानस वन्य जीव आपके विहार किस राज्य में है? तो मानस आपका असम में है, ये आपको याद रखना होगा, मानस असम में है। नेक्स्ट आ जाते हैं, विश्व का एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान मीन्स फ्लोटिंग आपका नेशनल पार्क कहाँ है? तो ये विश्व का वर्ल्ड का जो है तो केबुल लामजाओ मणिपुर में है, ये ध्यान रखिएगा। Floating national park Keibul Lamjao नाम है और यह मणिपुर में है। अब यहाँ कुछ महत्वपूर्ण पर्यावरण दिवस दिया गया है, तो आपका इम्पोर्टेंट एनवायरमेंटल डेज दिया गया है, कब मनाया जाता है, आइए इसको हम लोग देख लेते हैं और इसको आप दो से तीन बार ज़रूर याद कीजिएगा, पढ़िएगा। राष्ट्रीय विज्ञान दिवस नेशनल साइंस डे 28 फरवरी को, विश्व वानिकी दिवस वर्ल्ड फॉरेस्ट डे 21 मार्च को, विश्व जल दिवस वर्ल्ड वाटर डे 22 मार्च को मनाया जाता है। विश्व मौसम विज्ञान दिवस वर्ल्ड आपका मौसम मौसम विज्ञान दिवस आई थिंक मैं कुछ भूल रहा हूँ, 23 मार्च को मनाया जाता है। अर्थ आवर डेज ये आपका मार्च के अंतिम शनिवार को हर साल मनाया जाता है, तो ये आप ध्यान रखिएगा। विश्व स्वास्थ्य दिवस वर्ल्ड हेल्थ डे 7 अप्रैल को मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है कि 7 अप्रैल उन्नीस सौ आई थिंक अड़तालीस को ही डब्ल्यू एच ओ की स्थापना हुई थी, इसलिए पृथ्वी दिवस अर्थ डे 22 अप्रैल को मनाया जाता है। विश्व जैव विविधता दिवस वर्ल्ड बायोडाइवर्सिटी डे 22 मई को मनाया जाता है। तंबाकू मुक्ति दिवस टोबैको फ्रीडम डेज जो होता है वह 31 मई को मनाया जाता है, ये याद रखिएगा, काफ़ी ज़्यादा पूछा जाता है। विश्व पर्यावरण दिवस वर्ल्ड एनवायरमेंटल डे जो होता है वह आपका 5 जून को मनाया जाता है, फिफ्थ जून। विश्व जनसंख्या दिवस वर्ल्ड पॉपुलेशन डे 11 जुलाई को मनाया जाता है। विश्व बाघ दिवस वर्ल्ड टाइगर डे जो होता है 29 जुलाई को मनाया जाता है। विश्व ओजन डे वर्ल्ड ओजन डे जो मनाया जाता है 16 सितंबर को मनाया जाता है और अभी हाल ही में यह मनाया गया। नेक्स्ट है विश्व गेंडा दिवस वर्ल्ड राइनोसोरस डे 22 सितंबर को मनाया जाता है। विश्व खाद्य दिवस वर्ल्ड फूड डे जो होता है 16 अक्टूबर को मनाया जाता है। संयुक्त राष्ट्र संघ दिवस यूएनओ यूनाइटेड नेशन तो 24 अक्टूबर को मनाया जाता है, क्योंकि संयुक्त राष्ट्र यूएनओ की स्थापना जो हुई थी वह 24 अक्टूबर उन्नीस सौ आई थिंक पैंतालीस को हुआ था। 24 अक्टूबर 1945 को संयुक्त राष्ट्र दिवस संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना हुई थी। नेक्स्ट है विश्व पर्यावरण संरक्षण दिवस, तो ये आपका 25 नवंबर को मनाया जाता है।
मानव अधिकार दिवस world sorry friend human right day ये आपको 10 दिसंबर को हर एक साल मनाया जाता है। इसके साथ साथ राष्ट्रीय राष्ट्रीय प्रदूषण रोकथाम दिवस, नेशनल पॉल्यूशन रोकथाम दिवस जो है वह 2 दिसंबर को मनाया जाता है। और राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस, नेशनल एनर्जी कंजर्वेशन डे जो है वह 14 दिसंबर को मनाया जाता है। तो ये थे आपके महत्वपूर्ण एनवायरमेंटल से रिलेटेड कब क्या मनाए जाते हैं, तो आप इसको ज़रूर अलग से कॉपी में नोट करके रिवाइज कीजिएगा। अब हम लोग आते हैं नीचे पॉइंट में, गर्म पानी अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? हॉट वाटर जो आपके सेंचुरी तो कहाँ है? ये आपका असम जो दीफू में है वहाँ है। क्वागा किस पशु की विलुप्त प्रजाति है? क्वा क्वागा तो ये है विलुप्त मीन्स एक्सटिंक्ट, तो ये है जेब्रा, जेब्रा की है। डॉक्टर सलीम अली भारतीय पक्षी विज्ञानी के रूप में प्रसिद्ध हैं। ये तो फेमस क्वेश्चन है, हमेशा पूछा जाता है, हु इज सलीम अली? तो it is a bird scientist, he is a bird scientist. Salim Ali भारतीय पक्षी विज्ञान के रूप में प्रसिद्ध हैं। कंचनजंगा राष्ट्रीय पार्क किस वर्ष स्थापित हुआ? तो 1977 में कंचनजंगा जो कि सिक्किम में स्थित है। नेक्स्ट है 1977 में प्रसिद्ध गिर वन किस राज्य में स्थित है? यह आपका गिर, गौ से गिर और गौ से गुजरात, ये आप याद रखिएगा। नेक्स्ट आते हैं गिर वन एशियाई शेर, एशियाटिक लायन के लिए प्राकृतिक प्रयास नेचुरल हैबिटेट है कौन? तो गिर वन जो आपका एशियाई शेर के लिए ये क्वेश्चन पूछा जाता है। Gir one, why Gir forest is famous? तो फॉर एशियाटिक लायन। नेक्स्ट आ जाते हैं भारतीय प्राणी सर्वेक्षण जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो यह आपका कोलकाता में स्थित है, जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया प्राणी सर्वेक्षण का। अगर भारतीय फॉरेस्ट जो है आपका तो देहरादून में है, ये आप ध्यान में रखिएगा, कंफ्यूज मत कीजिए, इसलिए मैं चीज़ों को रिवाइज करा देता हूँ। नेक्स्ट आते हैं हिम तेंदुआ, हिम तेंदुआ यानी स्नो लिपोर्ड भारत में कहाँ पाए जाते हैं? तो ये भी आपके सिक्किम में पाए जाते हैं। सारस यानी क्रेन किस राज्य का राजकीय पक्षी है, स्टेट बर्ड है? तो यह उत्तर प्रदेश का है। यूपीपीसीएस वाले लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। नल सरोवर पक्षी विहार किस राज्य में स्थित है? नल सरोवर जो है यह आपका गुजरात में है, जो बर्ड सेंचुरी है वह आपका गुजरात में है, नल सरोवर बर्ड सेंचुरी। नेक्स्ट है यूनेस्को द्वारा भारत के कितने जैव मंडल आरक्षित क्षेत्रों को मान्यता प्रदान की गई है? तो टोटल 11 क्षेत्रों को। नेक्स्ट है गुजरात के कच्छ के रन में स्थित एशिया के सबसे बड़े घास के मैदान को किस नाम से जानते हैं? तो बन्नी ग्रासलैंड कहते हैं, जो कच्छ के रन में, और कच्छ के रन में आपका जंगली गधा के लिए वाइल्ड एस के लिए फेमस है। नेक्स्ट आ जाते हैं, भारत में जीवमंडल आरक्षित बायोस्फीयर रिजर्व क्षेत्रों की संख्या कितनी है? टोटल आपका 18 है, 18 है। How many biosphere reserve in India, तो इट्स 18। नेक्स्ट आ जाते हैं, राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण एनटीसीए की स्थापना वर्ष 1973 ईस्वी में हुई थी, जिसका उद्देश्य बाघों का सर्वांगीण संरक्षण करना था, सेफ्टी के लिए किया गया था। और वर्ष 1973 में ही, मीन्स इसका ये हुआ कि 1973 में ही 1973 को ही आपका प्रोजेक्ट टाइगर की स्थापना हुई थी। अब हम लोग का थर्ड टॉपिक है आपका वर्ल्ड ज्योग्राफी का, तो आइए अब हम लोग इसको समझते हैं वन बाई वन। तो इसमें जो है आज विश्व के प्रमुख नगर एवं उनके भौगोलिक नाम, पहले किस नगर को आ, कौन से नाम से पुकारा जाता है ये बताया गया। Major city of the world and their geographical and their geographical sobriquets, तो ये ध्यान में रखेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। कौन सा देश सूर्योदय के देश के नाम से प्रसिद्ध है? तो यह जो है आपका जापान है, आपका सूर्योदय का देश। नेक्स्ट है, दक्षिण अफ्रीका की संसद यानी पार्लियामेंट किस नगर में स्थित है? तो केपटाउन में है। यहाँ क्रिकेट भी खेला जाता है जब भारत की टीम या अफ्रीका जाती है अफ्रीकन में। नेक्स्ट है, गंधार नगर कहाँ स्थित है? गंधार आपका जो है आपका अफगानिस्तान में स्थित है। आइसलैंड द्वीप द्वीप यानी आइसलैंड जो द्वीप है तो आर्कटिक वृत्त के दक्षिण में स्थित है। आर्कटिक वृत्त के साउथ में है आइसलैंड द्वीप, ये आपको ध्यान में रखना होगा। नेक्स्ट है, सन सिटी अवस्थित है। सन सिटी इज सिचुएटेड दक्षिण अफ्रीका में सन सिटी है। नेक्स्ट है, क्वांटो के मैदान किस देश में स्थित है? तो ये जापान में है क्वांटो के मैदान। बात कर ले क्वांट, आपके क्वांटो बोलिए या कहीं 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 कांतो आ जाता है, तो कांतो का मैदान जो जापान में ये क्या है इसको जान लेते हैं, क्योंकि ये यह जो है मतलब कांतो का मैदान या जापान में जो है सबसे बड़ा द्वीप जो है जापान का सबसे, जापान एक द्वीपीय है तो सबसे बड़ा द्वीप होन्सू का भौगोलिक क्षेत्र होन्सू जो है तब जापान का सबसे बड़ा द्वीप, तो उसी का आपका ज्योग्राफिकल जो एरिया है वही है आपका क्वांटो, तो ये याद रखिएगा। नेक्स्ट है, भारत के किस स्थान को मिनी स्विट्जरलैंड के नाम से जाना जाता है? तो ये है खजियार, जो कि हिमाचल प्रदेश के चंबा जिले में है, तो खजियार मिनी स्विट्जरलैंड।
नेक्स्ट आते हैं, टर्की का कौन सा नगर पश्चिम का द्वार करते हैं? डोर ऑफ वेस्टर्न, तो ये आपको कहेंगे इस्तांबुल को करते हैं, कहते हैं टर्की का जो नगर है वह। और टर्की जो है आप याद रखिएगा कि इस्तांबुल। नेक्स्ट है लैंड ऑफ थंडर थंडरबोल्ट किस देश को कहते हैं? तो भूटान को कहते हैं लैंड ऑफ थंडरबोल्ट। यह आपका जो है भूटान जो है हमारे देश से चार राज्यों के साथ सीमा बनाती है। और इसके साथ साथ भूटान, अगर आप करंट अफेयर की बात करें तो भूटान जो है वह एक कार्बन नेगेटिव देश है। इस, इसका मतलब यह हुआ कि भूटान कार्बन का उत्सर्जन नहीं करता है बल्कि वायुमंडल से कार्बन का अवशोषण करता है, कार्बन नेगेटिव। तो अगर आपसे पूछा जाए which country is carbon negative, तो आपको याद रखना होगा भूटान। नेक्स्ट आ जाते हैं, मध्यरात्रि का सूर्य कहाँ दिखाई देता है? तो इसको या, या ऐसे भी क्वेश्चन आता है, किस देश को मध्यरात्रि का सूर्य कहते हैं? तो नॉर्वे, जो कि नॉर्थ पोल पर है। नेक्स्ट आते हैं, संयुक्त राज्य अमेरिका के केंटुकी राज्य को बुलग्रास स्टेट भी कहा जाता है। बुलग्रास स्टेट तो संयुक्त राज्य की केंटुकी राज्य को, ये आप याद रखिएगा। नेक्स्ट आते हैं, वह कौन सा देश है जिसे झीलों की वाटिका यानी गार्डन ऑफ लेक की संज्ञा दी गई है? तो यह है आपका फिनलैंड। फिनलैंड है गार्डन ऑफ लेक, झीलों की वाटिका। फिनलैंड कहाँ है? तो फिनलैंड जो है वह आपके नॉर्थ, अगर आप यूरोप में जो है देखते हैं अगर मैप में, तो यह नॉर्थ यूरोप में स्थित है आपका फिनलैंड। नेक्स्ट आते हैं, पक्षियों के महाद्वीप के नाम से किस महाद्वीप को जाना जाता है? तो यह दक्षिण अमेरिका को जाना जाता है, पक्षियों का महाद्वीप। एक बार मैं आपको रिवाइज कर देता हूँ, आपके आठ महाद्वीप टोटल हैं। आपको एरिया वाइज मैं एक बार बता दे रहा हूँ। सबसे बड़ा एरिया जो है आपका एशिया का, फिर अफ्रीका, फिर नॉर्थ अमेरिका, फिर साउथ अमेरिका, चार हो गए आपके। उसके बाद आपका आ जाता है आर्कट अंटार्कटिका, फिर छः में आ जाता है आपका यूरोप, फिर से फाइव में यूरोप, फिर सिक्स में आपका आ जाता है यस फोर फाइव या फिर यूरोप, फिर ऑस्ट्रेलिया, और लास्ट में आपका आ जाता है जीलैंडिया जो कि आठवां महाद्वीप है। नेक्स्ट आते हैं हम लोग, यूरोप की तेल की राजधानी किसे कहा जाता है? तो ये जो है यूरोप में जो तेल निकलते हैं तो ये एवरडीन यूनाइटेड किंगडम में है आपके यूरोप के तेल की राजधानी एवरडीन को। नेक्स्ट आ जाते हैं, विश्व के किस शहर को ध्रुव धूम नगर कहते हैं, स्मोक टाउन के नाम से जानते हैं? तो शिकागो, याद रखिएगा शिकागो जो संयुक्त राज्य अमेरिका में है आपका, तो धूम नगर स्मोक टाउन के नाम से जानते हैं। अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में विवेकानंद द्वारा शिकागो में ही आपका जो दिया गया था भाषण, ये याद रखिएगा। नेक्स्ट है, पूर्वी समुद्र की स्वामित्व की संज्ञा किस देश को दी गई है? तो यह श्रीलंका को दी गई है। नेक्स्ट आ जाते हैं दक्षिणी अमेरिका का ब्यूनस आयर्स, यानी अर्जेंटीना का जो राजधानी है आपका ब्यूनस आयर्स नगर अपनी चौड़ी सड़कों के कारण दक्षिण अमेरिका का पेरिस कहलाता है। नेक्स्ट है, माल्टा किस सागर में अवस्थित है? तो भूमध्य सागर में, भूमध्य आपका भूमध्य भूमध्य सागर में। नेक्स्ट है, अलास्का किस देश का भाग है? तो अलास्का जो है संयुक्त राज्य अमेरिका। आप नॉर्थ अमेरिका का जब आप देखते हैं तो संयुक्त यूएसए के आपके लेफ्ट साइड में आप देखिए तो अलास्का आता है। विश्व का कौन सा नगर शहरों का शहर कहलाता है? वेनिस इटली कहलाता है। और विश्व का जो सबसे छोटा आपका शहर है, नगर है आपका वेटिकन सिटी, वह भी इटली की राजधानी रोम के अंदर स्थित है। ये फैक्ट भी आपको याद होने चाहिए। नेक्स्ट आते हैं हम लोग महत्वपूर्ण स्थलों के उपनाम अलग अलग नाम से बनाते हैं। तो एड एड्रियाटिक की रानी, एड्रियाटिक क्वीन वेनिस को बोलते हैं इटली में। लौंग का द्वीप जंजीबार, ये जंजीबार जो है वह आपका पूर्वी अफ्रीका में तंजानिया के पास है, याद रखिएगा जंजीबार पूर्वी अफ्रीका, ईस्टर्न अफ्रीका में है। नेक्स्ट है सात पहाड़ियों का नगर रोम को कहते हैं। नेक्स्ट है शाश्वत शहर इंटरनल सिटी रोम में है। नील का वरदान या नील का उपहार मिस्र कहते हैं, नील नदी मिस्र में है। नेक्स्ट आते हैं निषिद्ध शहर, ये लुहासा लहासा आपका तिब्बत में है। लैंड ऑफ थंडरबोल्ट अभी हम लोग पढ़े, भूटान को कहते हैं, कार्बन नेगेटिव कंट्री। नदियों का देश बांग्लादेश को कहते हैं, काफ़ी ज़्यादा नदी है बांग्लादेश में। नेक्स्ट आते हैं हम लोग नहरों का देश, तो नदियों का देश बांग्लादेश, नहरों का देश आपका पाकिस्तान, याद रखिएगा। नेक्स्ट आते हैं हम लोग स्काई स्क्रेप्स का नगर न्यूयॉर्क को एम्पायर सिटी न्यूयॉर्क, अंध महाद्वीप अफ्रीका को कहते हैं। स्वर्णिम का स्वर्णिम द्वार का नगर San Francisco, Quaker City Philadelphia. Antilles का मोती क्यूबा को बोलते हैं। क्यूबा जो है आपका कैरेबियन सागर में एक द्वीपीय देश है जिसकी राजधानी आपका हवाना है, ये याद रखिएगा। और चीनी का कटोरा भी क्यूबा को। नेक्स्ट है विश्व की चीनी का कटोरा तो क्यूबा। सफ़ेद हाथियों की भूमि वाइट एलिफेंट आपका जो लैंड है वह थाईलैंड को बोलते हैं। हजार झीलों की भूमि थाउजेंड ऑफ लेक तो ये आपको फिनलैंड को कहते हैं। मैंने बताया भी था आपको, फिनलैंड में या नॉर्थ यूरोप में यह स्थित है फिनलैंड, ध्यान रखिएगा। उगते हुए सूर्य का देश जापान को कहते हैं।
मध्यरात्रि के सूर्य का देश नॉर्वे को कहते हैं। स्वर्णिम पैगोडों का देश म्यांमार कहते हैं। कंगारुओं का देश ऑस्ट्रेलिया को कहते हैं। कीवी दक्षिण का ब्रिटेन न्यूजीलैंड को कहते हैं, एकदम लास्ट में आ जाते हैं। इसीलिए भूमध्य सागर की कुंजी जिब्राल्टर जल संधि को कहते हैं। जिब्राल्टर आपका स्ट्रेट को कहते हैं, जल संधि मीन्स स्ट्रेट। तो ये क्या होते हैं जल संधि? तो जिब्राल्टर जो जल संधि होते हैं वे आपके, आप अगर मैप में देखिए तो पूरब में भूमध्य सागर एवं पश्चिम में अटलांटिक महासागर जो है इनको जोड़ते हैं। जिब्राल्टर को आप मैप में देखिए एक बार, आपके आ, मैंने बताया कि भूमध्य सागर और अटलांटिक महासागर को ये जोड़ते हैं। नेक्स्ट आ जाते हैं मोतियों का द्वीप बहरीन को कहते हैं। बहरीन एशिया महाद्वीप में स्थित है और इसकी राजधानी जो है बहरीन की मनामा है। नेक्स्ट आते हैं हेरिंग पॉन्ड। हेरिंग पॉन्ड जो है अटलांटिक महासागर को कहते हैं हेरिंग पॉन्ड। नेक्स्ट है संसार की छत तिब्बत का पठार को कहते हैं, जिसकी ऊंचाई लगभग सोलह हजार फीट है। नेक्स्ट आते हैं यूरोप का रोगी तुर्की को कहते हैं। यूरोप का रोगी, यूरोप का अखाड़ा, तो यह आपको बेल्जियम को कहते हैं। बेल्जियम उत्तर पश्चिम यूरोप में आप आइए तो देखिएगा ये बेल्जियम। यूरोप के खेल का मैदान स्विट्जरलैंड को कहते हैं। स्वर्णिम मीनारों वाला शहर ऑक्सफोर्ड को, और चीन का शोक हांगो नदी को कहते हैं, काफ़ी तबाही मचाती है इसलिए चीन का शोक हांगो नदी। पीली नदी यह भी आपका चीन में हांगो नदी को कहते हैं। और विश्व की रोटी की टोकरी प्रेरी आपका जो घास का मैदान है उत्तरी अमेरिका में, उसे कहते हैं विश्व की रोटी की टोकरी। तो ये जो पेज थे इसमें यहाँ समझाने को कुछ नहीं है, बस रटना है और रटना है। आइए अब आते हैं हम लोग नीचे। पाकिस्तान के उत्तर पश्चिम में स्थित स्वात घाटी, स्वात वैली एवं पाकिस्तान स्वात घाटी को पाकिस्तान का स्वर्ग, पैराडाइज ऑफ पाकिस्तान कहा जाता है स्वात वैली, स्वात घाटी को। अब हम लोग पर्यावरण को हम लोग जो इन्वायरमेंटल जो है इन्वायरमेंट को उसको हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं। तो अब हम लोग देखते हैं आपके नाभिकीय भौतिकी, न्यूक्लियर फिजिक्स। तो इसके अंतर्गत क्या होते हैं, आइए इसको हम लोग समझते हैं। तो इसमें मुख्यतः क्या है, जो पढ़ना है कि परमाणु क्या होते हैं, उसके बाद आपके परमाणु आपका संलयन क्या होता है, नाभिकीय संलयन क्या होता है, नाभिकीय विखंडन कौन क्या क्या होता है, परमाणु भट्टी आपका न्यूक्लियर जो आपका रिएक्टर होता है वह क्या होता है, परमाणु रिएक्टर। तो ये सब है, इनसे मोटे मोटी यही है। आइए इसके पॉइंट को देखते हैं। तो नाभिकीय रिएक्टर में भारी जल का प्रयोग क्यों नहीं किया जाता है? तो न्यूट्रॉन की गति को कम करने के लिए भारी जल, हैवी वाटर का प्रयोग इसलिए नहीं किया जाता है। नेक्स्ट है, तो यहाँ बात है कि नाभिकीय रिएक्टर ये क्या होते हैं। तो यह एक ऐसा डिवाइस है जिसमें जो नाभिकीय चैन रिएक्शन होता है कि एक टूटेंगे उसके बाद फिर तीन टूटते हैं, फिर तीन तीन का जो श्रृंखला चलता है, तो ये जो विखंडन की प्रक्रिया में यह होता है, फिजन बोलते हैं जिसको, न्यूक्लियर फिजन। तो ये आपका रिएक्टर जो होता है एक ऐसा डिवाइस है जिसमें चैन जो रिएक्शन है, नाभिकीय जो क्रिया है, उसको नियंत्रित किया जाता है नाभिकीय रिएक्टर में। नेक्स्ट आते हैं, ट्रांस यूरेनियम तत्वों का संश्लेषण किसके द्वारा किया गया है? ट्रांस यूरेनियम, यूरेनियम आप जानते हैं कि यूरेनियम जो है आपका परमाणु या जो परमाणु ऊर्जा जो आपका किया जाता है वह आपका यूरेनियम थोरियम से ही किया जाता है। तो ट्रांस यूरेनियम का मतलब ये हुआ कि यूरेनियम जो होता है इसका अगर आप देखिए तो एटॉमिक नंबर 92 होते हैं। तो वैसे एलिमेंट, वैसे तत्व जिनका पर एटॉमिक नंबर 92 से अधिक होता है, बानवे से अधिक होता है, उसे हम लोग ट्रांस यूरेनियम कहते हैं। ट्रांस मतलब पार, उसके पार, जैसे ट्रांस हिमालय आप लोग पढ़ते हैं, पार हो जाते हैं, उसे ट्रांस यूरेनियम यानी यूरेनियम के एटॉमिक नंबर से ज़्यादा 92 से अधिक वाले तत्व को ट्रांस यूरेनियम कहते हैं। लाइक अगर आप देखिए तो नेपटूनियम जो है 93 इनका एटॉमिक नंबर है। तो क्वेश्चन है कि ट्रांस यूरेनियम तत्वों का संश्लेषण किसके द्वारा किया गया है, किया गया? तो ग्लेन टी सीबोर्ग के द्वारा यह किया गया। नेक्स्ट आते हैं, सबसे अधिक ऊर्जा किस प्रकार के विकिरण में होती है, यानी रे में होती है? तो ये एक्सरे में होती है सबसे अधिक ऊर्जा आपका एनर्जी। नेक्स्ट है, पॉजिट्रॉन की खोज किसने की थी? तो यह सी डी एंडरसन द्वारा पॉजिट्रॉन की खोज की गई थी। पॉजिट्रॉन जो होता है वह भी, ये भी जैसे आपका प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन, न्यूट्रॉन है, उसी तरह पॉजिट्रॉन भी पर, परमाणु में, एटम में पाया जाने वाला मौलिक कण है और इसका जो गुण होता है वह इलेक्ट्रॉन के जैसा ही होता है, लेकिन पॉजिट्रॉन जो होता है वह आपका धन आवेश यानी पॉजिटिव चार्ज होता है, जबकि इलेक्ट्रॉन जो होता है वह नेगेटिव चार्ज होते हैं। बस ये ध्यान रखिएगा, यह भी आपका एटम का मूल मौलिक का नहीं है। नेक्स्ट है, fast breeder test reactor F B T R में यूरेनियम कार्बाइड एवं प्लूटोनियम कार्बाइड मिश्रित ईंधन का प्रयोग किया जाता है तथा शीतलक के रूप में द्रवित सोडियम का प्रयोग किया जाता है। फैक्चुअल है। नेक्स्ट है, तारों में अक्षय ऊर्जा रिन्यूअल एनर्जी होने का कारण क्या है? अक्षय ऊर्जा मीन्स रिन्यूअल एनर्जी, जिस एनर्जी को हम लोग फिर से प्राप्त कर सकते हैं उसे ही हम लोग अक्षय ऊर्जा। तो तारों में जो ऊर्जा है, सिंपल सा क्वेश्चन है कि तारों में ऊर्जा किसके चलते हैं? तो हाइड्रोजन जो होते हैं उनका हीलियम में बदल जाना ही यह आपका तारों में अक्षय है। नेक्स्ट है, सूर्य भी एक आप तारा ही है, ये याद रखिएगा। भारत में किस रेडियोधर्मी तत्व यानी रेडियो एक्टिव एलिमेंट का सर्वाधिक भंडार है? तो प्लूटोनियम का है, ये आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट है, हाइड्रोजन बम किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो यह जो है अनियंत्रित नाभिकीय संलयन के अभिक्रिया पर करता है हाइड्रोजन बम। <coughs> तो इसको आप ध्यान में रखिएगा। क्वेश्चन आ जाते हैं कि नाभिकीय, एक मिनट फ्रेंड, या नाभिकीय संलयन क्या होता है? तो इसको हम लोग इंग्लिश में बोलते हैं नाभिकीय संलयन को आपको न्यूक्लियर फ्यूजन बोलते हैं। इसमें क्या होता है, fusion, F U S I O N, nuclear fusion, नाभिकीय तो फ्यूजन। इसमें क्या होते हैं कि आपके या न्यूक्लियर फ्यूजन में आपके आ, दो या दो से अधिक इसमें छोटे नाभिक आके जुड़ जाते हैं, बड़े नाभिक होते हैं, का निर्माण होता है न्यूक्लियर फ्यूजन में, ये आप ध्यान रखिएगा। और नाभिक के विखंडन यानी फ्यूजन में एक श्रृंखला अभिक्रिया होती है, एक एक नाभिक आपके दो या दो से अधिक नाभिकों में टूटते हैं, तीन तीन का ये श्रृंखला अभिक्रिया चलता है। तो फ्यूजन और फ्यूजन, फ्यूजन में आपके जुड़ते हैं और फ्यूजन में आपके अलग होते हैं, टूटते हैं। नेक्स्ट आते हैं सूर्य की रेडियोधर्मी, रेडियोधर्मी पदार्थ, रेडियो एक्टिव सब्सटेंस कौन कौन से हैं? तो आपके जो नाभिक से आपके न्यूक्लियर से जो निकलते अल्फा बीटा गामा जो रे होते सब रेडियो एक्टिव सब्सटेंसेस होते हैं। सूर्य नाभिकीय संलयन न्यूक्लियर फ्यूजन के द्वारा अपनी ऊर्जा का निर्माण करते हैं, ये याद रखिएगा। नेक्स्ट है रेडियो सक्रिय तत्व के उपयोग, जो रेडियो एक्टिव जो है सब्सटेंसेस है उनका क्या उपयोग होता है? तो अधिक उपज देने वाले बीजों के विकास में, खाद्यान्नों के विकिरण प्रसंस्करण में, मांस उत्पादन, फल सब्जियों के संरक्षण में, कैंसर के उपचार में भी किया जाता है, रे दिया जाता है, तथा भूमिगत पाइप में रिसाव का पता लगाने में। नेक्स्ट आते हैं हम लोग नाभिकीय रिएक्टर में मंदक के रूप में में किस पदार्थ का प्रयोग किया जाता है? तो ग्रेफाइट या भारी जल को किया जाता है। मंदक मीन्स आई थिंक मॉडरेटर होना चाहिए। आइए, मेसॉन की खोज किसने की थी? तो ही हिडेकी युकावा द्वारा मेसॉन की खोज की गई थी। नेक्स्ट आते हैं ब्रीडर रिएक्टर से क्या तात्पर्य है? तो ऐसा रिएक्टर जो विखंडित होने वाले पदार्थ को विखंडन की मात्रा से कि ऐसा मात्रा से अधिक उत्पन्न करता है, वही उसी कहते हैं।
नेक्स्ट आते हैं हम लोग, कोबाल्ट सिक्सटी का प्रयोग विकिरण चिकित्सा में क्यों किया जाता है? तो गामा किरणों के कारण ही, गामा किरण, गामा जो रे होता है उसके चलते कोबाल्ट सिक्सटी का प्रयोग किया जाता है आपका चिकित्सा के लिए। नेक्स्ट है भारत में यानी आ, आपका डॉक्टर लोग जो कहते हैं गामा किरण। नेक्स्ट है भारत में कौन सा नाभिकीय ईंधन न्यूक्लियर फ्यूल सर्वाधिक पाए जाते हैं? तो थोरियम पाए जाते हैं भारत में। नेक्स्ट है भारत में अणुबम का विकास किसने किया? डॉक्टर राजा रमना द्वारा किया गया था आपका भारत में। नेक्स्ट है कि परमाणु रिएक्टर यानी न्यूक्लियर रिएक्टर का प्रयोग कहाँ किया जाता है? तो भट्टी जो होता है मॉलिक्यूलर फर्नेस जो होता है आणविक भट्टी, वहाँ किया जाता है। नेक्स्ट आते हैं साइक्लोट्रॉन को त्वरित करने वाला अणु कौन सा है? साइक्लोट्रॉन, तो यह प्रोटॉन है। अब बात कर लेते हैं हम लोग साइक्लोट्रॉन क्या होते हैं, क्योंकि यह नया वर्ड लग रहा है। तो ये जो साइक्लोट्रॉन होते हैं एक ऐसे डिवाइस होते हैं जिनका उपयोग आवेशिक कण यानी चार्ज पार्टिकल या आयनों को ऊंच वेग हाई वेलोसिटी में त्वरित करने में किया जाता है। तो साइक्लोट्रॉन में ऐसा होता है, एक डिवाइस है जिसका उपयोग आवेशित कण या आयनों को ऊंच वेग में हाई वेलोसिटी में ट्रांसफ़र करने के लिए, त्वरित करने के लिए, एक्सेलरेट करने के लिए किया जाता है। कौन सा परमाणु ईंधन न्यूक्लियर फ्यूल के श्रेणी में नहीं आता है? तो कैडमियम नहीं आ जाता है, ये आपको ध्यान में रखना होगा। आपका परमाणु ईंधन की अगर हम लोग बात करें तो आपका परमाणु ईंधन वे तत्व वे तत्व आते हैं, मतलब एलिमेंट आते हैं जो परमाणु विखंडन करने में सक्षम होते हैं। परमाणु ईंधन जैसे आप देख लो तो यूरेनियम यू थर्टी फाइव या प्लूटोनियम थोरियम, ये लोग क्या करते हैं, परमाणु विखंडन कर देते हैं। तो ये आपके परमाणु ईंधन होते हैं, आपके प्लूटियम, थोरियम, लेकिन कैडमियम नहीं होते हैं। ये आपके परमाणु रिएक्टर में मंदक के रूप में इनका उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट है भारत का प्रथम परमाणु संयंत्र न्यूक्लियर प्लांट कौन सा है? तो तारापुर जो महाराष्ट्र में है, फर्स्ट न्यूक्लियर प्लांट। नेक्स्ट है परमाणु बम नाभिकीय विखंडन न्यूक्लियर फ्यूजन के सिद्धांत पर आधारित है। इसके विपरीत हाइड्रोजन बम नाभिकीय संलयन के सिद्धांत पर आधारित है। मैंने बताया कि नाभिकीय संलयन परमाणु का एक छोटे छोटे आपके परमाणु के जो पार्टिकल्स होते हैं जुड़ के बड़े बन जाते हैं, तो उन्हें हम नाभिकीय संलयन और विखंडन में बड़े आपके परमाणु पार्टिकल्स टूट के छोटे छोटे में विखंडित हो जाते हैं और अनियंत्रित होते हैं। नेक्स्ट होते हैं भारत का कौन सा परमाणु संयंत्र भूकंपीय यानी सेसिमिक पेटी में स्थित है? तो नरोरा जो कि बुलंदशहर यूपी में है वह स्थित है। याद रखिएगा भूकंपीय सेस्मिक में। वर्ष 1938 में नाभिकीय विखंडन की खोज किसने की थी, यानी न्यूक्लियर फिजन की खोज? तो ऑटो हॉन एवं फ्रिट्ज स्ट्रॉसमैन द्वारा। अब कुछ भारत में स्थापित पर, परमाणु ऊर्जा केंद्र हैं, आपके एटॉमिक एनर्जी सेंटर हैं, उसको देखते हैं भारत में कहाँ कहाँ आते। तारापुर महाराष्ट्र में है और 1400 दिया हुआ, आई थिंक ये मेगावाट दिया गया है जहाँ से एनर्जी आपका प्रोड्यूस किया जाता है, तो 1400 मेगावाट। रावत भाटा आपका राजस्थान में है, कोटा में, और इसका 1080, यह इतना इम्पोर्टेंट नहीं है, कहाँ है ये याद रखिए। कलपक्कम आपका परमाणु ऊर्जा तमिलनाडु में है, नरोरा यूपी में, उत्तर प्रदेश में, काकरपारा गुजरात में है परमाणु आपका ऊर्जा केंद्र, केगा ऊर्जा केंद्र है, परमाणु ऊर्जा, परमाणु जो ऊर्जा है आपका केगा ऊर्जा केंद्र, ये कर्नाटक में है। कुडनकुलम तमिलनाडु में, ट्रॉम्बे महाराष्ट्र में है। नेक्स्ट और इधर देखते हैं कि वर्ष 1942 में पहले परमाणु रिएक्टर, एटॉमिक रिएक्टर का निर्माण एनरिको फर्मी ने किया था। अब हमारा chemistry का जो टॉपिक है इसमें हम लोग पीरियोडिक टेबल आवर्त सारणी को समझ रहे हैं। तो इसमें आपका नेक्स्ट जो पेज है जिसको आज हम लोग पढ़ेंगे, इसमें पीरियोडिक टेबल दिया गया है। आइए मैं इसको थोड़ा समझा देता हूँ कि क्या है इसमें दिया हुआ। तो ये जो पीरियोडिक टेबल है आधुनिक आवर्त सारणी, तो आधुनिक आवर्त सारणी जो है यह बनाया गया आपके मोजले द्वारा बनाया गया, ये ध्यान में रखिएगा। और वर्तमान में जो आधुनिक आवर्त सारणी है यह परमाणु संख्या पर आधारित है और अभी तक अभी टोटल 118 आपके 118 तत्वों की खोज हो चुकी है, जिसमें अगर हम लोग देखें तो आपका नाइन्टी, 94 जो तत्व हैं वे आपके 94 तत्व जो है नेचुरल तरीके से मिले हैं। मतलब तत्व है किसे कहते हैं, तो पहले ये जान लीजिए कि जो भी एलिमेंट यानी तत्व होते हैं वे एक ही परमाणु से बने रहेंगे। अगर आप कॉपर के वायर को ले लो और उसको तोड़ते रहो तोड़ते रहो या एल्युमिनियम के वायर को, तो उसमें से आपको हमेशा एल्युमिनियम ही मिलेगा। मीन्स वे एलिमेंट हैं और एक ही प्रकार के परमाणु से बने हैं, छोटे-छोटे एल्युमिनियम के या कॉपर के। तो इस फिर आपका पीरियोडिक टेबल में जो आपका 118 तत्व हैं, जिसमें यहाँ नीचे आप देख सकते हैं धातु जो है उसको वाइट कलर से दिखाया गया है, आपका अधातु को ब्लैक से और उपधातु को यहाँ आप देख लीजिए कि धातु वाइट कलर से, उपधातु रेड से और अधातु जो है आपके ब्लैक से। धातु यानी मेटल, उपधातु यानी मेटलॉइड, अधातु मतलब आपका नॉन मेटल। तो आइए इसको देख लेते हैं हम लोग पिक्चर में, छोटा कर दे रहा हूँ मैं, चलिए।
तो ये सारे जितने भी हैं ये सारे आपके मेटल हैं। ये ब्लैक वाले आपके जो, ये जो आपके वाइट वाले जितने भी दिख रहे हैं ये सारे मेटल है, धातु है। ये ब्लैक वाले जितने हैं ये अधातु है, याद रखिएगा, नॉन मेटल है। तथा ये जेड जैसा, जेड जैसा जो है ये आपके मेटलॉइड हैं। इसके साथ साथ आप देखिए कि ये उपधातु मेटलॉइड, उपधातु उसे कहते हैं, यानी मेटलॉइड इसे कहते हैं जो इसमें धातु यानी आपके एलिमेंट और नॉन मेटल, सॉरी मेटल और नॉन मेटल दोनों का गुण होता है, उसे हम लोग उपधातु कहते हैं। और आवर्त सरणी का जो फर्स्ट आपका एलिमेंट होता है वह आपका, आप यहाँ देख सकते हैं हाइड्रोजन, हाइड्रोजन होता है, एच वन लिखा हुआ है, तो ये आपको ध्यान में रखना होगा। एच ये आपका आवर्त सारणी का फर्स्ट है। और टोटल आवर्त सारणी में आपके 18, एक से लेके यहाँ देख लीजिए, यहाँ 18 दिया हुआ, आप इसको जूम करके ज़रूर देखिएगा। तो 18 आपका वर्ग होता है यानी ग्रुप होता है, और 1 2 3 4 5 6 7 आपके पीरियड होते हैं, आवर्त होते हैं आवर्त सारणी में। तो 18 इधर से आप लेफ्ट से जब राइट जाते हैं इस तरफ से तो 18 आपको मिलेंगे आपके ग्रुप, और जब आप वर्टिकली आते हैं तो 7 आपके पीरियड होते हैं, आवर्त होते हैं। और 18वें ग्रुप में जो होते हैं वे आपका नोबल गैस होते हैं, इनर्ट आपके उत्कृष्ट गैस होते हैं। 17वें ग्रुप में यहाँ 17 है, आप इसको जूम कीजिए करके फ्रेंड देखिएगा क्योंकि मैं मुझे सब कुछ इसी पिक्चर में दिखाना है। तो 17वें ग्रुप में आप जो होते हैं इसको हेलोजन ग्रुप कहते हैं, जैसे fluorine, chlorine, bromine, iodine, astatine. हालांकि एस्टेटिन जो होते हैं वे आपके रेडियो एक्टिव एलिमेंट होते हैं। तो फ्रेंड और कुछ और मैं बता दे रहा हूँ, नीचे आप देख लीजिए ये आपके एक्टिनाइड और लेंथेनाइड और एक्टिनाइड श्रेणी के भी होते हैं। ये संक्रमण धातु होते हैं, मीन्स ये बहुत कम पाए जाते हैं। तो इन, इन इनके जो है जैसे लेंथेनाइड से जो है वह आपको यहाँ आपको दिखेगा लेंथेनाइड जिन जो कि 58 से 71 एटॉमिक नंबर के बीच लेंथेनाइड तथा एक्टिनाइड जो है आपका 90 से कहीं कहीं आपको 93 से मिलेगा, तो 93 से 103 के तक आपके एक्टिनाइड हैं। तो लेंथेनाइड याद रखिएगा 58 टू 71 और एक्टिनाइड आपके 90 दिया हुआ है, यहाँ कहीं कहीं आपको 93 भी दिया रहेगा। तो 90 से 100 103 जो परमाणु क्रमांक वाले एलिमेंट होते हैं वे एक्टिनाइड कहलाते हैं। तो फ्रेंड मैंने कोशिश किया हूँ मैं कि इस पीरियोडिक टेबल से आपको दिखा दूँ। जब मैं एक एक चैप्टर के एक एक टॉपिक को मैं पढ़ाऊँगा आपके बोर्ड में, तब मैं इसको और अच्छा से समझाऊंगा। चलिए अब हम लोग आते हैं बायोलॉजी के जीव विज्ञान के टॉपिक में।
तो आज हम लोग का जो अब है नेक्स्ट टॉपिक तंत्रिका तंत्र, नर्वस सिस्टम। लास्ट टॉपिक में हम लोग हम लोग अभी तक स्केलेटन से आपका आ, आ, क्या क्या कर लिए हम लोग, तो उत्कर्षण तंत्र कर लिए, श्वसन तंत्र कर लिए, आपका रेस्पिरेटरी सिस्टम। तो आज हम लोग तंत्रिका तंत्र को पढ़ेंगे, नर्वस सिस्टम ये क्या होते हैं, आइए इसको समझने की कोशिश करते हैं। तो तंत्रिका तंत्र, तो तंत्रिका तंत्र के अंतर्गत जो हमारे शरीर, सारे शरीर में जो महीन, जो तंत्रिका तंत्र होते हैं, सारे शरीर में महीन धागों के समान, मतलब पतले धागे के समान तंत्रिकाएं मतलब नर्वस फैली रहती है। तो इसे और ये जो होते हैं वातावरण यानी इन्वायरमेंट परिवर्तन की सूच, सूचनाएं संवेदी अंगों से प्राप्त करके विद्युत जो आपकी इलेक्ट्रिकल इम्पल्स है, विद्युत आवेग के रूप में ये इनका क्या बोलते हैं, द्रुत गति से प्रसारण करती है, बहुत तेज़ी से ये प्रसार करती है तंत्रिका तंत्र। और शरीर के विभिन्न भागों के बीच ये क्या करती है, अलग-अलग आपके भागों के बीच कार्यात्मकता समन्वय स्थापित करती है। तो ये आपको ध्यान रखना होगा तंत्रिका तंत्र। अगर हम लोग बात कर ले तो मनुष्य का, हम लोग का ह्यूमन का जो तंत्रिका तंत्र है, नर्वस सिस्टम है, इसको तीन भाग में बांट दिया गया है। पहला जो होता है उसको हम लोग बोलते हैं केंद्रीय तंत्रिका तंत्र यानी सेंट्रल नर्वस सिस्टम। दूसरा को हम लोग बोलते हैं परिधीय तंत्रिका तंत्र यानी पेरिफेरल नर्वस सिस्टम। और थर्ड को स्वायत्त या स्वाधीनता तंत्रिका तंत्र यानी पेरिफेरल, नहीं फ्रेंड, इसको हम लोग बोलेंगे ऑटोनॉमस आपका नर्वस सिस्टम। और जो आपका मस्तिष्क है यानी ब्रेन है और स्पाइनल कॉर्ड, मेरुरज्जु जिसको हम लोग बोलते हैं, तो ये आपका सेंट्रल नर्वस सिस्टम के अंतर्गत आता है, केंद्रीय तंत्रिका तंत्र के अंतर्गत ही आता है। तो चलिए फ्रेंड, अब हम लोग बुक के पॉइंट को समझते हैं। मानव शरीर की प्रतिवर्ती क्रिया यानी रिफ्लेक्सिव एक्शन का नियंत्रण केंद्र कहाँ होता है? तो प्रतिवर्ती क्रिया वर्ड आ गया आपका प्रतिवर्ती क्रिया, तो इसका मतलब वैसी क्रियाएं जो अपने आप हो जाती हैं उसे हम लोग प्रतिवर्ती क्रिया कहते हैं, आपका रिफ्लेक्सिव एक्शन कहते हैं। जैसे आ, अगर आप कोई गर्म चीज़ को छूते हैं और आपका गलती से आप छू देते हो तो आपका हाथ ऑटोमेटिक हट जाता है, तो उसे हम लोग प्रतिवर्ती प्रतिवर्ती क्रिया कहते हैं। घर में अच्छा मटर पनीर बना हुआ है या चिकन बना हुआ है तो मुंह में पानी आ जाता है, तो यह भी प्रतिवर्ती क्रिया है जो अपने आप होता है। तो इसका नियंत्रण केंद्र कहाँ होता है? तो मेडुला ऑब्लांगेटा में होता है, या आप इसको अगर मेडुला ऑब्लांगेटा नहीं दे तो मेरुरज्जु में होता है, क्योंकि मेडुला ऑब्लांगेटा का जो पीछा वाला भाग होता है उसी को हम लोग मेरु रज्जु स्पाइनल कॉर्ड कहते हैं।
तो ये मेडुला ऑब्लोंगेटा जो होता है ये आपका सेंट्रल जो होते हैं आपके तंत्रिका नर्वस सिस्टम के ही भाग होते हैं। तो जितना भी प्रतिवर्ती क्रिया का जो नियंत्रण होगा वह मेरुरज्जु स्पाइनल कॉर्ड में हो गए या मेडुला ऑब्लोंगेटा का जो पीछे वाला भाग ही हम बता रहे हैं कि वे मेडुला ऑब्लोंगेटा का पीछे वाला भाग ही आपका मेरुरज्जु होगा या कहीं कहीं मेडुला ऑब्लोंगेटा भी देता है। नेक्स्ट है, हृदय की धड़कन की गति किसके द्वारा बढ़ती है? तो अनुकंपी तंत्रिका द्वारा। नेक्स्ट आते हैं, प्रेरक कौशल मोटर स्किल मस्तिष्क के कौन से भाग के साथ संबंधित है? तो ललाट वाला फ्रंट जो होता है ना, ललाट, वही है आपका ललाट भाग। मानव के मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग कौन सा है? तो रोम्बेनेसेफेलॉन है। हालांकि मुझे कंफ्यूज है या क्योंकि मानव मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग सेरिब्रम होता है। चलिए नेक्स्ट है, तंत्रिका तंत्र या नर्वस सिस्टम के अध्ययन को तंत्रिका विज्ञान न्यूरोलॉजी कहते हैं। कम नींद आने के लिए किस चिकित्सा शब्दावली का प्रयोग किया जाता है? तो यानी कम नींद, अनिद्रा, इंसोमेनिया या स्लीप स्लीपलेसनेस। नेक्स्ट है, मस्तिष्क का कौन सा भाग गुरुत्वाकर्षण के विरुद्ध शरीर का समर्थन करता है? तो अंतराली केंद्रक, इंटरस्टेटियल न्यूक्लियस। नेक्स्ट है, औसतन यानी एवरेज एक सामान्य मानव मस्तिष्क का भार कितना होता है? 1.36 किलोग्राम या आप बोल सकते हैं 1360 ग्राम। नेक्स्ट आते हैं, शरीर में प्रतिवर्ती क्रियाओं का सं का नियंत्रण एवं समन्वय कौन करता है? तो मेरु रज्जु। देख लीजिए, यहाँ मैंने कहा ना कि मेरु रज्जु होगा या स्पाइनल कॉर्ड। मेरु रज्जु जो होता है आपका मेडुला ऑब्लोंगेटा के पीछे वाला पार्ट को कहते हैं। नेक्स्ट आते हैं, सेरेल सेरेब्रल पाल्सी का मस्तिष्क संबंधी विकार है। सेरेब्रल पाल्सी का मस्तिष्क संबंधी विकार है जो सामान्यतः छोटे बच्चों में पाया जाता है। नेक्स्ट आते हैं, तंत्रिका तंत्र का विकास सर्वप्रथम किस जीव में माना जाता है? तो हाइड्रा में माना जाता है। मनुष्य में कपालीय तंत्रिका क्रेनियल नर्वस की संख्या कितनी होती है? तो 12 जोड़ी या 24 होते हैं, 24। मनुष्य में मेरु तंत्रिकाएं स्पाइनल नर्वस की संख्या मेरु है गया तो स्पाइनल जिसको बोलते हैं तो संख्या 31 जोड़ी होती है। ये हमेशा क्वेश्चन में पूछा जाता है और यह भी भी आई क्वेश्चन इसको मान लीजिए। नेक्स्ट है, मानव शरीर में भूख तथा तृप्ति मस्तिष्क के किस भाग द्वारा नियंत्रित? तो हाइपोथैलेमस में अगर आपको भूख है, प्यास है, तो ये सब जो आपका होता है ये आपका हाइपोथैलेमस द्वारा ही होता है। और एक होते हैं आपके थैलेमस, यानी जब आपको दर्द होता है कोई भी चीज़ से, आपको ठंड ठंडा लगता है, गर्म लगता है, तो ये थैलेमस से होता है। याद रखिएगा कि थैलेमस से ठंडा, गर्म, दर्द होना, लेकिन अगर भूख, प्यास, घृणा, इच्छा, ये सारी चीज़ें हाइपोथैलेमस के द्वारा होता है। नेक्स्ट आते हैं, डिस्प्लेकेसिया डिस्लेकेसिया नामक बीमारी मानव शरीर के किस अंग से संबंधित है? तो यह ब्रेन से है, मस्तिष्क से है। शरीर के अन्य सभी अंगों की तुलना में किस अंग को ऑक्सीजन की आवश्यकता सबसे ज़्यादा होती है? मस्तिष्क को होती है। तंत्रिका ऊतक टिश्यू का प्रमुख कार्य क्या है? तो उत्तेजनाओं को प्राप्त करना और मेरुरज्जु यानी स्पाइनल को एवं मस्तिष्क के आवेग भेजना। अच्छा, उत्तेजनाओं को प्राप्त करना तथा मेरुरज्जु एवं मस्तिष्क के आवेग भेजना। नेक्स्ट आते हैं अब हम लोग ऊपर के पॉइंट को। भोजन ग्रहण के पश्चात जब हम लोग भोजन करते हैं पश्चात आहार नल की तरंग गति और इसकी दीवार की ग्रंथियां के स्रावन का उत्तेजना किस तंत्र द्वारा होता है? तो परानुकंपी तंत्र द्वारा होता है। जैसा मैंने बताया आपका तंत्रिका तंत्र के तीन सिस्टम है, तो उन्हीं में से कौन से तंत्र हमारे शरीर में समन्वय का कार्य करती है? तो तंत्रिका एवं अंतःस्रावी इंडो इंडोक्राइन सिस्टम करती है। नेक्स्ट है, जो मनुष्य यह नहीं समझ पाता कि कब उसे भोजन करना रोक देना चाहिए, वह किस रोग से पीड़ित है? मतलब काफ़ी खाते रहता है खाते रहता है, तो वह उस रोग को हम लोग बुलिमिया कहते हैं। जैविक घड़ी बायोलॉजिकल क्लॉक मानव शरीर के किस अंग में स्थित होती है? तो हाइपोथैलेमस में। आप सोचिए कि हमको कल सुबह पाँच बजे उठना है, आप ये सोच के अगर आप सो जाते हैं तो देखिएगा अचानक जनरली तो आपका क्या होगा कि पाँच बजे या छः बजे या साढ़े पाँच बजे के आसपास आपका नींद खुल जाएगा। तो इसी को हम लोग बायोलॉजिकल क्लॉक या हाइपोथैलेमस में होती है। नेक्स्ट आते हैं, एपिथैलेमस किन ग्रंथियों से निर्मित होता है? तो यह पीनियल ग्रंथि और हेबेन्यूलिया हेबेन्यूला। नेक्स्ट है, मानव शरीर का कौन सा भाग अल्जाइमर रोग से प्रभावित होता है? तो यह इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आता है आपका। तो मस्तिष्क में मांसपेशियों के रेशों में आवेग संचरण, इंपल्स संचरण ट्रांसपोर्टेशन के लिए किस पदार्थ की आवश्यकता होती है? तो सोडियम की आवश्यकता होती है। मनुष्य का मस्तिष्क कितने भागों में विभाजित है? तो तीन भागों में, सेरेब्रम, सेरेबेलस और आपका ब्रेन स्टेम। नेक्स्ट है, न्यूरॉन का बाहर निकला हुआ, न्यूरॉन का आपका क्या बाहर निकला हुआ लंबा भाग क्या कहलाता है? तंत्रिका कक्ष कहलाता है, तंत्रिका कक्ष यानी एक्सॉन कहलाता है। नेक्स्ट है, तंत्रिका कोशिकाओं के तंत्रिकाक्ष के चारों ओर किस पदार्थ का आवरण पाया जाता है? तो मेलिन का। नेक्स्ट आते हैं, थोड़ा छोटा कर लेते हैं, कट रहा है फ्रेंड।
सुई चुभोने पर किस अंग में पीड़ा का अनुभव होगा? तो ब्रेन में होगा आपका। मानव के जन्म के पश्चात किस अंग में कोशिका विभाजन नहीं होता है? तो याद रखिएगा तंत्रिका कोशिका में नहीं होता है, आपका न्यूरॉन सेल में नहीं होता है। अब कुछ चिकित्सा उपकरण है तथा किस लिए इनका उपयोग किया जाता है, इसका यूज किया जाता है आपका चिकित्सा उपकरण का। तो सीटी स्कैन जो किया जाता है वह शरीर में असामान्यता के लिए सीटी स्कैन, हालांकि ब्रेन वगैरह का जो किया जाता है आपका सीटी स्कैन ही किया जाता है ब्रेन का। नेक्स्ट है इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ, ये आपका हार्ट से संबंधित है। तो हृदय में जो फॉल्ट पता जो लगाने के लिए किया जाता है, विकार, हृदय के विकार का पता लगाने के लिए फॉल्ट क्या है, आपका ब्लॉकेज है कि क्या है, उसके लिए। ऑटो एनालाइजर किसके लिए प्रयोग किया जाता है? जैव रासायनिक बायोकेमिकल तत्वों की जांच के लिए किया जाता है ऑटो एनालाइजर का। नेक्स्ट आते हैं हम लोग, पेसमेकर किससे संबंधित है? तो यह जो है आपका पेसमेकर हृदय की गति नियंत्रित करने में एक लगा दिया जाता है आपका हार्ट में, और यह जो आप स्पीड को नियंत्रित करता है हार्ट बीट को। नेक्स्ट है मानव मस्तिष्क का कौन सा भाग वृद्धि, स्मृति और तर्क का केंद्र होता है? तो सेरिब्रम होता है। दो तंत्रिका कोशिकाओं के मिलन को जहां दोनों मिलते हैं क्या कहते हैं? तो इसे साइनेप्स कहते हैं। साइनेप्स, सिनेप्स बोलिए या साइनेप्स। नेक्स्ट है प्रतिवर्ती क्रिया जो अपने आप हो जाती है कि खोज सर्वप्रथम मार्शल हॉल ने की ने की थी। नेक्स्ट हम लोग आते हैं आपका हिस्ट्री का टॉपिक, जिसमें हम लोग मध्यकालीन भारत में आज सूर्य वंश को पढ़ेंगे। हम लोग मुगल वंश के बाबर और हुमायूं को पढ़ चुके हैं। अब हम लोग सूर्यवंश, सूर्यवंश यानी इसके सबसे जो आपके प्रतापी शासक हुए शेरशाह सूरी हुए थे, तो उसको हम लोग आज समझते हैं। तो आइए एक एक करके हम लोग सूर्यवंश के पहले इस चार्ट के माध्यम से देख लेते हैं, जो वर्ल्ड में आपके सॉरी भारत के मैप में दिखाया गया है कि इनका साम्राज्य कहाँ से कहाँ था। आइए, तो इनका साम्राज्य जो आप अगर देखते हैं तो पाकिस्तान के ये पाकिस्तान के कटक से वहाँ से शुरू होते हुए ये आपका अगर कटेंगे तो सॉरी फ्रेंड, इसके लिए मैं सॉरी बोलना चाहता हूँ, बट मुझे दिखाना है। लाहौर, जालंधर, अम्बाला, ये सब जोधपुर, इस तरफ आपके जोधपुर, राजस्थान तरफ आपका आते जाइए, इधर आगरा, दिल्ली, आगरा, कानपुर, इलाहाबाद, आपका पटना, आपका उसके बाद मुर्शिदाबाद, बंगाल, फिर सोनारगांव बंगाल, इस तरफ जो थे आपके सूर्य वंश का था मुख्यतः ये जो था आपका मध्य भारत, उत्तर भारत से लेके आपके मध्य भारत के बीच में इनका था। और बिहार, पटना, बिहार, उत्तर प्रदेश और नॉर्थ में आपका पश्चिम में लाहौर, ये सब इनका सूर्य वंश का इनका साम्राज्य था। तो अब हम लोग देखते हैं बुक के पॉइंट को कि दिल्ली में द्वितीय अफगान वंश का संस्थापक कौन था? तो शेर शाह सूरी थे। तो आप मुझे, चलिए मैं ही बता देता हूँ। तो दिल्ली में जो प्रथम अफगान वंश थे उनका संस्था जो संस्थापक थे वे बहलोल लोदी थे, जो लोदी वंश के थे, और द्वितीय अफगान वंश के संस्थापक शेर शाह सूरी थे, जिनके हमें बचपन का नाम फरीद खां, जिनका नाम था शेर शाह के बचपन का नाम फरीद खां था, और एक शेर को मारने के कारण इनको शेर शाह की उपाधि दिया, शेर खां की उपाधि दिया गया था। शेर शाह सूरी को शेर खां की उपाधि किसने दी थी? तो बहरा खां लोहानी द्वारा, यानी जिनको उपनाम मोहम्मद शाह था, उनको द्वारा शेर खां की उपाधि दी गई थी। शेर शाह के शासनकाल में भू राजस्व टैक्स जो सिस्टम था कि वसूली की निगरानी करने वाला अधिकारी को क्या कहते थे? तो मुंसिफ अथवा आमिल कहते थे। नेक्स्ट है, कन्नौज के युद्ध में हुमायूं को पराजित कर दिल्ली का शासक कौन बना? तो आपका शेरशाह। कन्नौज का युद्ध या बिलग्राम का युद्ध 1540 ईस्वी में शेरशाह द्वारा आपका हुमायूं पराजित हो जाते हैं और फिर 15 वर्ष के लिए निर्वासन जीवन जीने लगते हैं, सिंध चले जाते हैं। नेक्स्ट आते हैं हम लोग, शेरशाह का मकबरा कहाँ है? काफ़ी फेमस क्वेश्चन है, तो यह बिहार में आपका सासाराम जिला में है। नेक्स्ट है, कृषकों की सहायता के लिए पट्टा एवं कबूलियत की व्यवस्था किस मध्यकालीन भारतीय शासक ने प्रारंभ की थी? तो शेरशाह सूर द्वारा पट्टा और कबूलियत। ग्रैंड टेक रोड का निर्माण किसने कराया था? तो शेरशाह सूरी ने कराया था। और इस रोड का पुनरुत्थान मन से इसको रिनोवेशन किसने किए थे? तो आपके किस गवर्नर जनरल ने किए थे? वाइसराय ने किए थे, तो वे थे आपके लॉर्ड ऑकलैंड। नेक्स्ट आते हैं, शेरशाह सूरी की मृत्यु कहाँ हुई थी? तो कालिंजर के दुर्ग में हुई थी और ऐसा माना जाता है कि बार बारूद का गोला फट जाने के कारण हुआ था। नेक्स्ट आते हैं, शेरशाह सूरी के शासन काल में उनके पीरियड में भूमि मापने के लिए किस पद्धति का प्रयोग किया जाता था? तो गजे सिकंदरी। क्वेश्चन डायरेक्ट ऐसे ही आता है कि गजे सिकंदरी किसके शासनकाल में था? तो शेरशाह सूरी। नेक्स्ट है, दिल्ली में स्थित पुराने किले के भवनों का निर्माण किसने कराया था? पुराना किले दिल्ली का शेरशाह सूरी कराए थे। नेक्स्ट आते हैं, मैं मुट्ठी भर बाजरे के लिए हिंदुस्तान का पूरी साम्राज्य खो चुका था, यह कथन किस मध्यकालीन शासक का है? तो यह जो है आपका शेरशाह सूरी का है। नेक्स्ट है, किस अभियान के दौरान शेरशाह सूरी की मृत्यु हुई? तो कालिंजर का अभियान जो था उसके ज़्यादा दिन इनका शासन नहीं रहा, 1540 से 1545 के बीच इनका शासन रहा। नेक्स्ट है, शुद्ध चांदी का रुपया, जो चांदी का रुपया होता था रुपया, और तांबे का दाम किसने प्रचलित किया था, किसने चलाया था? तो शेरशाह सूरी द्वारा यह चलाया गया था। नेक्स्ट है, शेरशाह ने दिल्ली में किला ए कुहना मस्जिद का निर्माण कराया था। यह दिल्ली के पुराने किले में स्थित है, ये याद रखना होगा। शेरशाह के बाद उसका उत्तराधिकारी कौन बना? तो इस्लाम शाह बना शेरशाह के बाद। शेरशाह के शासन में उपज का कितना भाग राज्य को देना पड़ता था? तो वन थर्ड, एक तिहाई भाग। शेरशाह सूरी ने अनेक विद्वानों को संरक्षण प्रदान किया, जिसमें मलिक मोहम्मद जायसी प्रमुख थे। तो मलिक मोहम्मद जायसी शेरशाह के शासनकाल में थे। मॉडर्न हिस्ट्री, आधुनिक भारत में आज हम लोग सामाजिक, धार्मिक एवं सांस्कृतिक सुधार आंदोलन को पढ़ेंगे। सोशियो आपका सोशियोलॉजी, सोशियो आपका फिर धार्मिक रिलीजियस जो आपका आंदोलन हुए उसको हम लोग पढ़ते हैं। और सांस्कृतिक, सांस्कृतिक का इंग्लिश क्या होगा मैं भूल रहा हूँ, चलिए कोई बात नहीं। नेक्स्ट है कि भारतीय पुनर्जागरण के, तो ये सामाजिक धार्मिक आंदोलन की क्यों जरूरत पड़ी? तो उस समय आपके भारत में जो है काफ़ी ज़्यादा कुरीतियाँ विद्यमान थी आपके, जैसे कि आपका विधवा विवाह, ये सब बाल विवाह, ये सब बाल विवाह जो था काफ़ी ज़्यादा हो रहा था। तो ये इस तरह के ईसाई मिशनरी का आगमन, तो ये कुछ कुरीतियाँ थी, उन्हीं को दूर करने के लिए सामाजिक और धार्मिक सुधार आंदोलन की जरूरत पड़ी। और इनमें जो अग्रणी दूत थे, इनके जो नेता थे राजा राम मोहन राय, स्वामी दयानंद सरस्वती, ईश्वर चंद्र सागर, केशव चंद्र सेन, तो इन सब का इनमें मुख्य योगदान है। आइए अब उन्हीं को हम लोग यहाँ पॉइंट आउट करते हैं। तो भारतीय पुनर्जागरण का जनक किसे कहा जाता है? राजा राम मोहन राय को। राजा राम मोहन राय को भारत में सुधार आंदोलनों तथा भारतीय राष्ट्रवाद का जनक भी जाना जाता है। नेक्स्ट है राजा राम मोहन राय। आप लोग फ्रेंड थोड़ा सा इसको जूम करके पढ़िएगा, आप लोगों से मेरी यही रिक्वेस्ट है। नेक्स्ट है कि राजा राम मोहन राय किस शिक्षा पद्धति के समर्थक थे? तो पाश्चात्य या अंग्रेजी शिक्षा, वेस्टर्न के आपके जो शिक्षा थे उनके थे। नेक्स्ट है राजा राम मोहन राय द्वारा कलकत्ता में ब्रह्म समाज आपका की स्थापना किस वर्ष की गई थी? 1828 ईस्वी में की गई थी। ब्रह्म समाज किस सिद्धांत पर आधारित था? तो एकेश्वरवाद, एक ही ईश्वर पर। नेक्स्ट है संवाद कौमुदी कौमुदी जो बंग, बंग, बांग्ला भाषा में छपती थी तथा मिरातुल अखबार जो फारसी भाषा में छपता था उसके कौन थे संपादक? तो राजा राम मोहन राय ही थे। नेक्स्ट आते हैं वर्ष 1815 में एकेश्वरवादी मत के प्रचार हेतु राजा राम मोहन राय ने किस संस्था का गठन किया? तो ये जो किए थे आपके आत्मसभा का ये किए थे। नेक्स्ट है ब्रह्म समाज के विचारों को लेकर 1865 में केशव चंद्र सेन एवं देवेंद्र नाथ टैगोर के बीच में विवाद हुआ। परिणाम स्वरूप क्या किया कि केशव चंद्र सेन मूल ब्रह्म समाज जो थे उनसे अलग हो गए। जब राजा राम मोहन की मृत्यु हो जाती है आपके विदेश में तो उनके बाद केशव चंद्र सेन को बना दिया जाता है। लेकिन ये होता है क्या है कि देवेंद्र नाथ टैगोर भी उस समय काफ़ी जाने माने आपके इनसे जुड़े हुए थे ब्रह्म समाज से, दोनों के बीच में विवाद उत्पन्न हो जाता है। शायद ऐसा है कि केशव चंद्र सेन ने अपनी बेटी का शायद विवाह कम उम्र में किया था, ऐसा ही कुछ था स्टोरी। तो इसके चलते केशव चंद्र सेन अलग हो जाते और अलग हो जाते और अठारह सौ छियासठ ईस्वी में आदि ब्रह्म समाज की स्थापना की। तो आदि ब्रह्म समाज की स्थापना केशव चंद्र सेन द्वारा अठारह सौ छियासठ में किया गया। यही बाद में भारतीय ब्रह्म समाज कहलाया। नेक्स्ट है, राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि किसने प्रदान की थी? तो मुगल बादशाह अकबर द्वितीय द्वारा दिया गया था और काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट है, राजा राम मोहन राय की समाधि कहाँ है? जैसे मैंने बताया कि विदेशों में हो गई तो ब्रिस्टल इंग्लैंड में इनकी समाधि है। नेक्स्ट है, वर्ष अठारह सौ बहत्तर में 1872 में नेटिव मैरिज अधिनियम को पारित करवाने में किसने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी? तो केशव चंद्र सेन द्वारा। अठारह सौ उनचालीस में तत्वबोधिनी सभा की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो तत्वबोधिनी सभा से आपके देवेंद्र नाथ टैगोर। नेक्स्ट आ जाते हैं अठारह सौ पचहत्तर में आर्य समाज की स्थापना। क्वेश्चन डायरेक्ट आपका ऐसे ही आता है कि आर्य समाज की स्थापना कब की गई? तो 1875 ईस्वी में की गई। और किसके द्वारा की गई? तो स्वामी दयानंद सरस्वती के द्वारा। और ये इनका जो प्रमुख नारा था ये वेदों की ओर लोटो लोटो इनका प्रमुख नारा था। वेद को ही या मेन वेद को जो प्रसार करने का श्रेय है स्वामी दयानंद सरस्वती को ही जाता है। वेदों के पुनरुत्थान का श्रेय स्वामी दयानंद सरस्वती को दिया जाता है तथा उन्होंने वेदों की ओर लोटो का लोटो का नारा दिया था। दयानंद सरस्वती द्वारा सत्यार्थ प्रकाश पुस्तक किस भाषा में लिखी गई है? तो ये आपका संस्कृत में लिखा गया है, ये आप ध्यान रखिएगा। ये जो थे पाश्चात्य संस्कृति के आपके विरुद्ध थे दयानंद सरस्वती। नेक्स्ट आते हैं हम लोग, नेक्स्ट है हमारा किस समाज सुधारक को भारत का मार्टिन लूथर किंग कहा जाता है? तो दयानंद सरस्वती। वह व्यक्ति जिसने सर्वप्रथम स्वराज्य शब्द का प्रयोग किया और हिंदी को राष्ट्रभाषा माना, तो ये भी आपके स्वा-, स्वामी दयानंद सरस्वती थे, जिन्होंने 1875 में आपका आर्य समाज की स्थापना की। किस बंगाली नेता ने सती प्रथा का समर्थन किया था? तो राधाकांत देव। सती प्रथा, सती प्रथा क्या थी? तो पिता के, सॉरी फ्रेंड, आपके हस्बैंड के साथ यानी पति के साथ भी जब पति सती हो जाती थी, जला दी जाती थी, तो उसे ही हम लोग सती प्रथा कहते थे। तो राधाकांत देव इसके समर्थक थे। नेक्स्ट है, वर्ष अठारह सौ सड़सठ ईस्वी में केशव चंद्र की प्रेरणा से महाराष्ट्र में प्रार्थना समाज की स्थापना किसके द्वारा की गई? तो आत्माराम पांडुरंग द्वारा अठारह सौ सड़सठ में। नेक्स्ट आते हैं, किस समाज सुधारक को महाराष्ट्र का सुकरात कहा जाता है? तो महादेव गोविंद रानाडे को महाराष्ट्र का सुकरात कहा जाता है। नेक्स्ट है, अठारह सौ संतानवे एटीन नाइन्टी सेवन में विवेकानंद द्वारा रामकृष्ण मिशन की स्थापना किस स्थान पर की गई थी? कलकत्ता में की गई थी। नेक्स्ट है, स्वामी विवेकानंद ने विश्व धर्म सम्मेलन जो कि आपका अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में शिकागो में हुआ था, कब भाग लिया? तो अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में भाग लिए। नेक्स्ट है, सिस्टर निवेदिता कौन थी? तो विवेकानंद की शिष्य थी। ये आपको याद रखिएगा, जिनको हम लोग मार्गरेट नोबेल भी कहते हैं। नेक्स्ट आते हैं, उन्नीसवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में नव हिंदूवाद, न्यू हिंदुज्म के सर्वश्रेष्ठ प्रतिनिधि कौन थे? तो स्वामी विवेकानंद थे। न्यूयॉर्क में थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना किस वर्ष की गई? तो 1875 ईस्वी में न्यूयॉर्क में आपकी की गई थी। ये आपको ध्यान में रखना होगा। और भारत में जो है थियोसोफिकल सोसाइटी आपका मैडम बोल-, बोलावस्की द्वारा किया गया था। तो मैडम बोलावस्की द्वारा थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना भारत में मद्रास में की गई थी। अडियार उसका प्रमुख केंद्र था। नेक्स्ट आते हैं, भारत में थियोसोफिकल सोसाइटी का मुख्यालय कहाँ स्थापित किया गया? तो यह जो आपका किया गया अडियार मद्रास में किया गया। नेक्स्ट आते हैं, भारत में थियोसोफिकल सोसाइटी को किसके प्रयत्नों से सफलता मिली? एनी बेसेंट के द्वारा मिली। नेक्स्ट है, बंग यंग बंगाल आंदोलन के प्रवर्तक कौन है? तो हेनरी विवियन डेरोजियो हैं। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अक्सर आते हैं। विधवा पुनर्विवाह, विधवाओं का फिर से विवाह हो को कानूनी रूप से वैध कराने में किसकी महत्वपूर्ण भूमिका थी? ईश्वर चंद्र विद्यासागर की। नेक्स्ट है आपका वर्ष अठारह सौ इक्यावन में Naoroji Fardunji, Dadabhai Naoroji, S N Bengali, R K Cama के सहयोग से रहनुमाई मजदयासन सभा गठित हो गई तथा सभा को पारसी समाज तक पहुंचाने के उद्देश्य से पत्रिका रास्ता गोपर रास्ता गोफ्तार नामक पत्रिका प्रारंभ की गई।
नेक्स्ट है, दलित जातियों के कल्याण के लिए ज्योतिबा फुले ने, ने वर्ष 1873 में किस संस्था की स्थापना स्थापना की है? तो 1873 ईस्वी में सत्य शोधक समाज की स्थापना आपका ज्योतिबा फुले द्वारा किया गया और यह दलित जातियों के कल्याण के लिए किया गया था। नेक्स्ट पॉइंट आते हैं कि स्वतंत्रता के पश्चात मौलाना आज़ाद, अबुल कलाम आज़ाद, जिसको मौलाना भारत के पहले शिक्षा मंत्री बने तथा विश्वविद्यालय अनुदान आयोग की स्थापना किए। अब हम लोग का लास्ट टॉपिक है इकोनॉमिक्स का जो रहता है, आइए इसको देखते हैं। तो इसमें आज हम लोग बजट एवं राजकोषीय नीति, बजट एंड फिस्कल पॉलिसी जो होता है इसको समझते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। तो बजट जो है संविधान के अनुच्छेद 112 में बजट का प्रावधान किया गया है। तो बजट सरकार का सर्वप्रमुख वित्तीय दस्तावेज है। आपका फाइनेंशियल जो आपका जो दस्तावेज होते वे हैं जो आगामी वित्तीय वर्ष यानी नेक्स्ट ईयर के लिए सरकार के आय व्यय क्या कितना खर्च हो रहा है, कितना आमदनी आ रहा है एवं आर्थिक दृष्टिकोण को प्रस्तुत करता है आपका बजट। ये आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट है, बजट किस प्रकार का लेखपत्र है, इंस्ट्रूमेंट है, सरकार की राजकोषीय नीति है। नेक्स्ट आते हैं, भारतीय बजट का प्रणेता, father of budget in India किसे कहते हैं? तो जेम्स विल्सन को कहते हैं, फैक्चुअल है। नेक्स्ट है, थोड़ा मैं और जूम करूंगा। नेक्स्ट है, भारत का प्रथम बजट कब प्रस्तुत किया गया? तो 18 फरवरी 1860 ईस्वी को किया गया। भारतीय संविधान सरकार को किस अनुच्छेद के अंतर्गत सार्वजनिक बजट बनाने का अधिकार प्राप्त प्रदान करता है? अनुच्छेद 112। स्वतंत्र भारत का प्रथम बजट किसके द्वारा पेश किया गया था? तो आर के शनमुखम शेट्टी द्वारा किया गया था। ये स्वतंत्र भारत के प्रथम जो आपके वित्त मंत्री, फाइनेंस आपके मिनिस्टर थे। नेक्स्ट आते हैं हम लोग, भारत में बजट किस तिथि को प्रस्तुत किया जाता है? तो प्रति वर्ष 1 फरवरी को यह किया जाता है। नेक्स्ट आते हैं, पहले जो था आपका फरवरी के लास्ट में किया जाता था। नेक्स्ट है, भारत की प्रथम पूर्णकालीन महिला वित्त मंत्री कौन है? यानी परमानेंट जो पूर्णकालिक, ऐसा नहीं कि कुछ दिन के लिए बनी, तो पूर्णकालिक कहा गया है, तो निर्मला सीतारामन है। नेक्स्ट है, हाल के वर्षों में संघीय सरकार के बजट में आपके व्यय की सबसे बड़ी मदद कौन सी रही है? तो ब्याज भुगतान जो है आपका बजट, जो संघ सरकार का बजट है उसमें व्यय की यानी खर्चा जो होता है ब्याज भुगतान। नेक्स्ट है, भारत में बजट का राजस्व अनुमान किसके द्वारा तैयार किया जाता है? तो यह आपका वित्त मंत्रालय, फाइनेंस मिनिस्टर द्वारा किया जो फाइनेंस मैंने आपके जो मंत्रालय है उनके द्वारा। नेक्स्ट है, भारत का पहला अंतरिम बजट, इंटरिम बजट किसने और कब प्रस्तुत किया था? मोरारजी देसाई ने उन्नीस सौ बासठ तिरसठ में प्रथम अंतरिम बजट प्रस्तुत किए थे। ये अंतरिम बजट क्या होता है? तो जनरली आप लोग देखते होंगे जब लोकसभा का चुनाव होता है, सरकार गठित होती है, तो उसके बाद क्या होता है कि सरकार उस साल सरकार इंटरिम बजट लाती है कि हमें क्या करना है, और उसके बाद फिर नेक्स्ट ईयर फरवरी मार्च में आपका बजट आता है। तो लोकसभा के चुनाव के बाद जो सरकार द्वारा बजट बनाया जाता है उसे ही हम लोग अंतरिम बजट कहते हैं। इसे हम लोग लेखा अनुदान और मिनी बजट भी कहते हैं। नेक्स्ट है हमारा, भारत में सार्वजनिक व्यय के योजनागत और गैर योजनागत व्यय के वर्गीकरण को कब समाप्त कर दिया गया? तो इसको 2017-18 के बजट में समाप्त कर दिया गया। भारत में शून्य आधारित बजट सर्वप्रथम किसने प्रस्तुत की थी? तो राजीव गांधी ने शून्य आधारित शून्य आधारित बजट मीन्स जीरो बजटिंग। तो कोई भी अगर जैसे शून्य आधारित क्या है, तो कोई भी प्रोजेक्ट जो जीरो से यानी शून्य से बजट शुरू किया जाता है, इससे पिछले पीछे के वर्षों के व्यय से उसका कोई संबंध नहीं। मतलब कि अगर कोई पुल आपको इस साल बनाया गया या कि 200 करोड़ का पुल बनेगा और एक साल का उसका टारगेट दिया गया लेकिन कुछ काम नहीं हुआ और फिफ्टी आपका थर्टी फोर्टी परसेंट हुआ है और नहीं होता है, तो उस पुल के लिए जो नेक्स्ट ईयर फिर से जो प्रोजेक्ट बनता है जीरो, मतलब जीरो से होता है शुरू, मतलब पहले का जो 50 करोड़ लगा उससे कोई मतलब नहीं है, तो उसे ही शून्य आधारित बजट कहते हैं, जीरो से जो शुरू होता है। नेक्स्ट है, शून्य आधारित बजट का जनक पीटर ए पाउचर को माना जाता है। थोड़े आप लोगों को क्लियर नहीं दिख रहे होंगे फ्रेंड, मेरी बातों को सुनिएगा। जीरो बेस्ड बजटिंग को अपनाया गया था सर्वप्रथम, हाँ, सर्वप्रथम 1973 में अमेरिका के जॉर्जिया प्रांत में जीरो बेस्ड बजटिंग शून्य आधारित बजट को अपनाया गया था। बाद में इसे अमेरिका के संघीय बजट 1979 में भी अपनाया गया। भारत में इसे सर्वप्रथम उन्नीस सौ सतासी अठासी में आम बजट में लागू किया गया था, जीरो आधारित बजट। नेक्स्ट आते हैं हम लोग, रेल बजट को आम बजट के साथ प्रस्तुत करने के अनुसार किस समिति ने किए थे? तो ये आपके विवेक देवराय समिति द्वारा। नेक्स्ट है, भारत में सर्वाधिक बार बजट पेश करने वाले वित्त मंत्री कौन हैं? तो मोरारजी देसाई हैं। निष्पादन बजट, परफॉर्मेंस बजट को और अवधारणा किस देश से ली गई है? तो यूएसए से ली गई है परफॉर्मेंस बजट। नेक्स्ट है, भारत में आर्थिक समीक्षा इकोनॉमिक सर्वे जो हर साल होता है कौन तैयार करते हैं? तो इसे वित्त मंत्री है करने के लिए वित्त मंत्री द्वारा। नेक्स्ट है, सरकार की आय, व्यय, ऋण, लोन, करारोपण, टैक्स जो किया जाता है से संबंधित क्रियाएं राजकोषीय नीति फिजिकल पॉलिसी कहलाती है। नेक्स्ट आते हैं, भारत में राजकोषीय नीति को कौन निर्धारित करता है? तो वित्त मंत्रालय करता है, फाइनेंस डिपार्टमेंट करता है। नेक्स्ट है, राजकोषीय नीति के चार मुख्य पक्ष क्या हैं? तो संसाधनों का आवंटन, रिसोर्सेस का कैसे आवंटन किया जाए, आय का वितरण, आर्थिक स्थिरता एवं आर्थिक विकास, इकोनॉमिक डेवलपमेंट। ये राजकोषीय नीति की चार मुख्य पक्ष हैं। भारत सरकार के बजट के कुल घाटे में सबसे अधिक योगदान किसका है? तो राजकोषीय घाटे का है। नेक्स्ट है, वर्ष 1920-30 की वृहत मंदी को सुधारने के लिए राजकोषीय नीति के उपायों का उपयोग करने का सुझाव किसने दिया था? तो प्रोफेसर जॉन मेनार्ड किसने दिए थे आपके 1920-30 की जो वृहत मंदी आई थी उसको सुधारने के लिए राजकोषीय नीति का प्रोफेसर जॉन मेनार्ड किसने। भारत में दीर्घकालीन लंबे समय के लिए राजकोषीय नीति लॉन्ग टर्म फिजिकल पॉलिसी की घोषणा किसके द्वारा की गई थी? वीपी सिंह द्वारा की गई थी। राजकोषीय उत्तरदायित्व एवं बजट प्रबंधन अधिनियम भारत में किस वर्ष पारित किया गया था? वर्ष 2003 में। केंद्र सरकार के बजट में राजकोषीय घाटे के बड़े भाग की पूर्ति किस मद से की जाती है? तो घरेलू उधार से। नेक्स्ट आते हैं, नेक्स्ट है आपका राजकोषीय उत्तरदायित्व एवं बजट प्रबंधन अधिनियम F R B M act Bharat में कब पारित किया गया था? तो वर्ष 2003 में किया गया था। यदि प्राथमिक घाटे में से ब्याज भुगतान को सम्मिलित कर लिया जाए तो किसके बराबर होता है? तो वह राजकोषीय घाटे के बराबर है। नेक्स्ट है, ऐसा व्यय जिसके परिणाम स्वरूप अर्थव्यवस्था में पूंजी या संपत्ति का सृजन नहीं होता है, क्या कहलाता है? राजस्व व्यय। नेक्स्ट है और लास्ट पॉइंट कि राजकोषीय घाटे फिजिकल डिफिसिट की अवधारणा 1985 में 1985 में सुखमय चक्रवर्ती समिति ने प्रस्तुत की थी। तो दोस्तों फ्रेंड, ये थे हमारे आज के महत्वपूर्ण नौ टॉपिक जिनको मैं प्रयास किया हूँ कि बाई बाइलिंगुअल दोनों हिंदी और इंग्लिश दोनों में समझाऊं। तो अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आ रहा है तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास शेयर कीजिए, और अगर आप लोग मेरे चैनल पे नहीं हैं तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कर दीजिए। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। Take care.